हेलो बच्चों, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिएगा, हम लोगों ने चैप्टर नंबर फोर जो है लेजर, इसको स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग पिछले सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है? ये है आपका अंतिम सवाल, अगर आप इसको कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद ये जो हमारा चैप्टर नंबर फोर है ना, ये हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है? तो ये कहाँ पर है? ये है आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 120 पर। तो सब लोग अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिएगा। जब भी मैं आपको सॉल्यूशन करवाती हूँ ना, तो आपके सामने क्वेश्चन होना ही चाहिए, इसके लिए टेक्स्ट बुक खोल करके बैठिए, ठीक है? तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि the following ledger balances were extracted from the books of Pawan Pawar Pune as on first July 2019। देखो बच्चों, यहाँ पर आप स्टार्टिंग में देखिएगा सबसे ऊपर, ठीक है, Uh, क्या लिखा हुआ है, एक तरफ तो डेबिट बैलेंसेस है, दूसरी तरफ क्रेडिट बैलेंसेस है। तो ये सब एक्चुअल में है क्या, तो सुनिएगा, ये ना पिछले महीने के जैसे हमने मतलब लेजर बनाया होगा इन लोगों ने, ठीक है, तो उसमें के जो क्लोजिंग बैलेंसेस है ना, वो सभी यहाँ पे लिखे हुए हैं। जो भी डेबिट बैलेंसेस है उनको यहाँ पे लिखा गया है और जो भी क्रेडिट बैलेंसेस है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। यानी एक तरीके से आप बोल सकते हो कि ये आपका क्या हो गया, trial balance हो गया, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। ये बात तो समझ में आ गई ना आप लोगों को। इसका क्या करना है मैं आपको बताऊंगी, चिंता मत करना, स्टेप बाय स्टेप हम लोग करते जाएंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है उसके नीचे कि the following transactions took place during July 2019, post them into ledger and prepare trial balance as on 31 July 2019। यानी हमें यहाँ पे करना क्या है, सुनिएगा ध्यान से। जैसे कि यहाँ पर नीचे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे ट्रांजैक्शंस दिए गए, ठीक है। तो ये सारे ट्रांजैक्शंस के लिए हमें क्या करना है, तो लेजर अकाउंट यहाँ पे प्रिपेयर करना है, ठीक है। जो भी लेजर अकाउंट्स की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी वो सारे अकाउंट्स हमें बनाने हैं। और फिर क्या करना है, और यहाँ पर हमें ना trial balance भी बनाना है, ठीक है। इससे पहले आप लोगों ने trial balance नहीं बनाया था, याद है कि नहीं? जितने भी हमने क्वेश्चंस किए एक से लेकर के आठ तक, उसमें या तो हमको जर्नल करना रहता था या फिर लेजर करना रहता था, लेकिन इसमें आपको क्या करना है, तो trial balance भी बनाना है, ठीक है। तो trial balance मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एकदम आसान है। आपको क्या करना होता है पता है, और जो लेजर रहता है ना उसकी जो क्लोजिंग बैलेंसेस आते हैं ना, बस उसी को हमें क्या करना होता है, trial balance बना करके इस तरीके से उसमें लिख देना होता है, ठीक है। तो वो कैसे होगा वो भी मैं आपको समझा देती हूँ, मतलब समझा दूंगी बाद में, अभी धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे ना। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं पता है आपको, जैसे यहाँ पे इन्होंने जर्नल एंट्री पास करने के लिए नहीं बोला है, लेकिन फिर भी हम करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे लेजर अकाउंट बनाने हैं, ठीक है। तो लेजर अकाउंट कैसे बनेगा, तो जर्नल की मदद से ही बनेगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे रफ में, ठीक है, जर्नल एंट्रीज पास करेंगे हर एक ट्रांजेक्शन के लिए। फिर उसके बाद हम लेजर बनाएंगे और लेजर बनाने के बाद हम क्या बनाएंगे लास्ट में, तो trial balance बनाएंगे, ठीक है।
याद रखना trial balance किसके बाद आता है, तो लेजर के। देखो जैसे कि सबसे पहले आता है जर्नल, ठीक है, जर्नल एंट्रीज अगर आपने पास की तभी जाके आप लेजर अकाउंट प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आपने लेजर बनाया है तभी जाके आप trial balance बना सकते हो, क्योंकि लेजर के ही अमाउंट्स को हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं trial balance के अंदर, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर एक एक करके ट्रांजेक्शन हम लोग देखते हैं। तो पहले यहाँ पे डेट डालेंगे, कौन सा डेट डालिएगा बताइए। तो यहाँ पे जुलाई, अ, कौन सा, हाँ 2019, ठीक है। चलो पहले डेट डाल देते हैं, डेट नहीं ईयर और मंथ। पहले तो फॉर्मेट बनाना होगा ना, चलिए रफ में ही हम लोग फॉर्मेट भी बना लेते हैं, डेट पर्टिकुलर्स। फिर क्या आता है, याद है ना आप लोगों को, भूले तो नहीं हो। यहाँ पे आ जाएगा लेजर फोलियो, यहाँ पे आएगा डेबिट अमाउंट, ये लो डेबिट अमाउंट, और यहाँ पे आ जाएगा क्रेडिट अमाउंट, ठीक है। ये पूरा ही लिख देते हैं, चाहिए तो ये भी लिख दो, वैसे रफ में लिख रहे हो तो इतना सारा लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी, अ, लिख दोगे तो अच्छा ही रहेगा। क्या लिखेंगे, इन द बुक्स ऑफ कौन है, देख लेते हैं एक बार, पवन पुणे कुछ ऐसे था ना, पवन, पवन पवार, ठीक है, Pawan Pawar, in the books of Pawan Pawar. हम क्या कर रहे हैं, जर्नल एंट्रीज पास कर रहे हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे जर्नल एंट्रीज, ठीक है। चलो यहाँ पे डालते हैं कौन सा साल है, 2019, और महीना है आपका जुलाई, ठीक है। चलो अब एक एक करके हम लोग ट्रांजैक्शंस को देखेंगे, ठीक है। और जो ऊपर वाला वो टेबल के अंदर डेबिट बैलेंसेस और क्रेडिट बैलेंसेस दिए गए ना, उनको हम कहाँ पे लिखेंगे पता है आपको, जब भी हम लोग ये बनाएंगे ना, क्या कहते हैं, लेजर बनाएंगे, तो उसमें हम ये सारे अमाउंट्स को लिखेंगे, ठीक है। मैं आपको बताऊंगी, पहले चलिए जर्नल एंट्री पास करते हैं। तो देखिएगा एक तारीख को क्या हुआ, introduce additional capital rupees forty thousand, यानी कि कैपिटल बिजनेस के अंदर मतलब आया, पैसा कितना आया, चालीस हजार रुपये बिजनेस के अंदर आया। तो बताइए इसके लिए जर्नल एंट्री क्या होगी। तो अगर पैसा बिजनेस के पास आता है तो कैश नाम का जो एसेट्स है वो तो इंक्रीज हो जाएगा, है ना। यानी यहाँ पे एंट्री क्या बनेगी, cash account debit to capital account, ठीक है। बिजनेस के ऊपर कैपिटल भी तो बढ़ेगा ना, तो कैपिटल बढ़ता है तो उसको क्रेडिट देने का। तो देखिएगा यहाँ पे हम लिखते हैं एक जुलाई का cash account debit to capital account. अब क्योंकि आप ये रफ वर्क में कर रहे हो ना, तो आपको नरेशन लिख करके बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने जर्नल बनाने के लिए नहीं बोला है, तो हम लोग नरेशन नहीं लिखेंगे, बस ऐसे ही शॉर्ट में लिखते हैं जिससे हमारा लेजर हो पाए, ठीक है। देखो यहाँ पे अमाउंट कितना दिया है, चालीस हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं चालीस हज़ार। और यहाँ पर भी लिख देंगे स्टूडेंट्स चालीस हज़ार, ठीक है? इतनी बातें क्लियर है। अब चलो देखो चार तारीख को क्या हुआ कि bought goods from Rakesh rupees eighty thousand at ten percent trade discount, यानी कि हमने क्या किया ना, राकेश के पास से गुड्स को परचेस किया, ठीक है? तो परचेस क्या होता है स्टूडेंट्स, देखो मैंने आपको एक बात बताई थी बड़े अच्छे तरीके से, कई बार बता चुकी हूँ कि असेट्स या फिर एक्सपेंसेस, अगर इन दोनों में से कोई भी बढ़े तो उसको डेबिट दे दो, और अगर ये कम होते हैं तो क्रेडिट दे दो, ठीक है। फिर रेवेन्यू कैपिटल एंड लाइबिलिटीज, अगर इन तीनों में से कोई बढ़ता है तो उसको क्रेडिट दे दो और घटता है तो उसको डेबिट दे दो, ठीक है। तो देखिएगा अगर हम गुड्स को परचेस कर रहे हैं तो परचेस जो है वो हमारा एक्सपेंस होगा, एक्सपेंस बढ़ रहा है ना, इसके लिए परचेस अकाउंट को यहाँ पे डेबिट देना पड़ेगा, ठीक है। और देखो हम यहाँ पे पेमेंट कैश में नहीं कर रहे, मतलब यहाँ पे पेमेंट कर ही नहीं रहे, यानी कि उधारी पे सामान खरीद रहे हैं, है ना। तो जब भी उधारी पे सामान खरीदते खरीदते हैं तो सामने वाले पर्सन का नाम आता है ना, जो सामने वाला पर्सन है वो मेरे लिए क्या बनेगा, मेरे लिए मतलब बिजनेस के लिए क्या बनेगा, क्रेडिटर बनेगा। क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी बढ़ी तो उसको क्रेडिट करो, यानी कि राकेश के अकाउंट को हम लोग क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। कितने से होगा तो देखिएगा यहाँ पे टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट भी दिया गया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट इसमें से माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिएगा अमाउंट कितना आएगा वो आपको समझाती हूँ। देखो जैसे कि यहाँ पे अमाउंट कितना दिया है, चालीस नहीं अस्सी दिया है ना, ठीक है, अस्सी हज़ार। अब इसका टेन परसेंट बता दीजिए, तो इसका टेन परसेंट हो जाएगा आठ हज़ार, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, ये अस्सी हज़ार में से आठ हज़ार को माइनस करना होगा, तो ज़ीरो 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 यहाँ पे एक मिनट टू और यहाँ पे सेवन, यानी कि सेवेंटी टू थाउजेंड अमाउंट हम लोग यहाँ पे रिकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। तो चलो चार तारीख का हम एंट्री करते हैं, क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, बताया था ना अभी आपको, यस बिल्कुल सही, purchase account debit, purchases account debit to Rakesh account. चलो अमाउंट बताओ कितना लिखेंगे, सेवेंटी टू थाउजेंड। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टूडेंट सेवेंटी टू थाउजेंड और इधर भी लिख देते हैं सेवेंटी टू थाउजेंड, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई, आगे बढ़ जाएं। चलो अगला ट्रांजेक्शन देखो, इसमें क्या दिया है कि sold goods to Rashmi rupees thirty thousand, यानी कि हमने क्या किया, गुड्स बेचा, किसको बेचा, तो रश्मि को बेचा, ठीक है। अगेन देखो यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, कैश में बेचा या फिर क्रेडिट में बेचा, लेकिन रश्मि का नाम दिया गया तो आपको इसे समझ आना चाहिए कि हमने ये जो सामान बेचा है वो कैसे बेचा है, तो वो क्रेडिट पे बेचा है, यानी कि तुरंत हमें पैसा नहीं मिला, पैसा मिलेगा हमें फ्यूचर में, ठीक है। तो इसके लिए जनरल एंट्री क्या बनेगी, तो हम जानते हैं सेल्स क्या होता है, इनकम होता है, इनकम मतलब रेवेन्यू के अंदर आएगा, ये बढ़ा तो क्रेडिट दो, यानी कि सेल्स अकाउंट को हम क्रेडिट दे देंगे, ठीक है। और जो रश्मि है ना, जिसको हम सामान बेच रहे हैं, वो हमारे लिए क्या बनेगी, डेटर बनेगी ना, क्योंकि उसके पास से पैसा आने वाला है, ठीक है। और डेटर यानी असेट्स, असेट बढ़ता है तो डेबिट देने का, यानी कि रश्मि के अकाउंट को हम लोग डेबिट देने वाले हैं, ठीक है। तो चलो सात तारीख का एंट्री हम इधर कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे डालते हैं सात तारीख, क्या लिखेंगे पता है आपको, Rashmi's account debit, To sales account, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया है, तीस हजार, तो हम लिख देते हैं इधर तीस हजार, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है ना। बात समझ में आई? आगे चले पक्का। चलो देखते हैं अगला वाला। देखिएगा नौ तारीख को क्या हुआ कि return goods to, return goods to Rakesh rupees twenty thousand gross. देखो बच्चों, जैसे कि राकेश के पास से हमने क्या किया था, गुड्स खरीदा था इतने का, ठीक है। तो क्या हुआ, हमने ना यहाँ पे बीस हजार का जो गुड्स है ना वो रिटर्न कर दिया। हो सकता है उसमें कुछ भी प्रॉब्लम हो, डिफेक्ट हो, इसके वजह से हमने क्या किया, गुड्स को रिटर्न कर दिया, ठीक है। लेकिन वहां पर देखिएगा आप टेक्स्ट बुक में जरा ध्यान से देखो, उसके आगे क्या लिखा है, ब्रैकेट के अंदर ग्रॉस उन्होंने लिखा हुआ है। तो ग्रॉस लिखने का मतलब क्या है, आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि हमने इधर देखा था ना, इसमें से हमने टेन परसेंट का जो ट्रेड डिस्काउंट है वो माइनस किया था, तो यहाँ पर भी हमें वही सेम प्रोसेस करना पड़ेगा। ये जो बीस हजार दिया गया है ना, इसमें से हमें टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट को माइनस कीजिए और जो भी अमाउंट आता है फिर आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि इसकी एंट्री क्या बनेगी, पहले आप ये समझ लो। तो देखिएगा अगर खरीदा हुआ सामान हम वापस करते हैं तो उसको हम किस नाम से जानते हैं, परचेज रिटर्न के नाम से जानते हैं, ठीक है। परचेज रिटर्न अकाउंट को हमें डेबिट करना होगा या फिर क्रेडिट करना होगा। तो देखिएगा खरीदा हुआ सामान हम लोग वापस दे रहे हैं, ठीक है, हमारे पास से सामान जा रहा है, इसीलिए हमें क्या करना होगा, जो परचेज रिटर्न अकाउंट है उसको करना होगा क्रेडिट, ठीक है। और फिर हम डेबिट किसको करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा ये जो राकेश है ना, ये हमारे लिए क्रेडिटर है। पहले ये हमारे लिए कितने से क्रेडिटर थे बताइए, सेवेंटी टू थाउजेंड से, है ना। अब क्या करना होगा, जैसे कि अगर हमने खरीदा हुआ सामान वापस इनको मतलब दे रहे हैं, कितने का भी दे रहे हैं, तो उतने से जो हमारी लाइबिलिटी है वो तो कम हो जाएगी ना, और लाइबिलिटी कम होता है तो उसको क्या करने का, डेबिट करने का। इसके लिए राकेश के अकाउंट को हम लोग करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं, डेबिट करने वाले हैं, ठीक है। समझा ना आप लोगों को। तो चलो फिर इसकी एंट्री कर लेते हैं। कितने तारीख का है ये, नौ तारीख का, ठीक है। चलो देखते हैं, यहाँ पे डालते हैं नौ तारीख और हम लिखेंगे कि राकेश अकाउंट डेबिट, ठीक है। चाहो तो मेरे साथ साथ लिखो आप लोग, राकेश अकाउंट डेबिट, वैसे लिखना ही है, लिखो टू परचेज रिटर्न अकाउंट। अच्छा अमाउंट कितना आएगा ये हम कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो देखिएगा वहां पे अमाउंट कितना दिया है, बीस हजार दिया है ना, तो हमें क्या करना होगा, बीस हजार में से टेन परसेंट माइनस करना होगा, क्योंकि उन्होंने उधर ब्रैकेट के अंदर क्या लिख दिया है, ग्रॉस लिख दिया है, ठीक है। तो बीस हजार का टेन परसेंट क्या हो जाएगा बच्चों, तो दो हज़ार हो जाएगा, है ना? तो हमें क्या करना होगा, ये जो बीस हज़ार है ना, इसमें से दो हज़ार माइनस करना होगा। तो अगर मैं बीस हज़ार में से दो हज़ार माइनस करूँ तो कितना आएगा, अट्ठारह हज़ार, यानी कि यहाँ पर हम लिखेंगे अट्ठारह हज़ार, ठीक है? बाकी नरेशन लिखने की तो कोई ज़रूरत है नहीं, आप जानते ही हैं क्यों, ठीक है? चलो आगे चलते हैं। ग्यारह तारीख को देखिएगा होता क्या है कि Rashmi return goods to us rupees four hundred, यानी कि रश्मि ने क्या किया, गुड्स हमको रिटर्न कर दिया, ठीक है? तो रश्मि मतलब कौन ये, यानी कि जिसको हमने सामान बेचा था, कितने का बेचा था, तीस हजार का, ठीक है? तो उसमें से चार सौ का गुड्स जो है ना वो रश्मि ने रिटर्न कर दिया। तो अगर बेचा हुआ सामान वापस आता है तो उसको हम किस नाम से जानते हैं, सेल्स रिटर्न के नाम से जानते हैं, ठीक है? तो सेल्स रिटर्न को हमें क्या करना होगा, देखो सिंपल सी बात है, अगर हमने परचेज रिटर्न अकाउंट को क्रेडिट किया तो सेल्स रिटर्न अकाउंट को डेबिट कर दो, उल्टा होता है, ठीक है? परचेज रिटर्न को क्रेडिट किया ना तो सेल्स को क्या करना है, सेल्स रिटर्न को डेबिट करना है, ठीक है? और फिर यहाँ पे हम क्रेडिट किसको करेंगे, तो ये जो रश्मि का अकाउंट है ना इसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे, ठीक है? इसके पीछे का कारण समझिएगा, ये रश्मि हमारे लिए क्या है, डेटर है, ठीक है? तो अगर वो गुड्स हमें रिटर्न कर रही है, यानी उतने से जो हमारा डेटर नाम का असेट्स है वो तो कम हो जाएगा ना, 400 से, 400 से वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और कम होता है जब भी असेट्स तो उसको क्रेडिट देने का, इसके लिए रश्मि के अकाउंट को हम लोग क्रेडिट दे देंगे, ठीक है? चलिए एंट्री करते हैं, कितने तारीख का है, ग्यारह तारीख का है ना, यहाँ पे हम लिखेंगे ग्यारह तारीख और फिर sales return account debit to क्या नाम था, रश्मि's अकाउंट, ठीक है? अमाउंट कितना आएगा, 400, जी हाँ बिल्कुल। तो हम इधर लिख देते हैं स्टूडेंट्स 400 और यहाँ पर भी हम लिख देते हैं 400, ठीक है? इतनी बातें आपको समझ में आई ना अच्छे से। चलो आगे चलते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देखिएगा 14 तारीख को क्या लिखा हुआ है कि paid to Rakesh rupees forty thousand at two percent cash discount, यानी कि हमने क्या किया, जो राकेश है ना, राकेश कौन ये जिससे हमने सामान खरीदा था, ठीक है, उनको कितना पेमेंट किया, तो चालीस हज़ार का हमने पेमेंट किया, जिसके ऊपर हमें टू परसेंट का कैश डिस्काउंट मिला, ठीक है। तो कैश डिस्काउंट हमें दिखाना होता है, आप लोग को याद है ना मैंने क्या बताया था कि ट्रेड डिस्काउंट यहाँ पर दिखाने की जरूरत नहीं होती, आप सीधे सीधे अमाउंट में से माइनस कीजिए और फाइनल अमाउंट को ला करके लिख दीजिए, लेकिन जो कैश डिस्काउंट होता है उसे हमें यहाँ पर दिखाना पड़ता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि इसकी एंट्री कैसे बनेगी। तो सोचिए कैसे बनेगी इसकी एंट्री, सोचिएगा ध्यान से। हम क्या कर रहे हैं, उसको पेमेंट कर रहे हैं ना। अच्छा ये पेमेंट कैश के द्वारा हो रहा है क्या? जी हाँ, कैश के द्वारा ही पेमेंट हो रहा है, यानी हमारे पास से कैश नाम का जो असेट्स है वो जाएगा, यानी कम होगा, इसके लिए कैश अकाउंट को हमें क्रेडिट करना होगा, ठीक है। और हम किसको डेबिट करेंगे, तो ध्यान से समझिएगा, ये पेमेंट हम किसको कर रहे हैं, राकेश को कर रहे हैं, जो हमारे क्या है, क्रेडिटर, क्रेडिटर यानी क्या, लाइबिलिटी, ठीक है। तो अगर हम उनको पेमेंट कर रहे हैं तो जो हमारी लाइबिलिटी है वो तो कम हो जाएगी ना, उतने से जितना भी हम उनको पेमेंट कर रहे हैं उतने से हमारी लाइबिलिटी कम हो जाएगी। और लाइबिलिटी कम होती है तो क्या करने का, देखो देखो डेबिट करने का, यानी कि जो राकेश है ना इनके अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे, ठीक है।
और फिर ये जो डिस्काउंट है, डिस्काउंट हमें मिल रहा है ना, डिस्काउंट हमें मिल रहा है या फिर हमने दिया, तो डिस्काउंट हमें मिल रहा है, ठीक है। और डिस्काउंट मिला मतलब वो रेवेन्यू के अंदर आएगा, यानी प्रॉफिट के अंदर आएगा, ठीक है। तो जब भी ये इंक्रीज होता है तो क्या करने का, क्रेडिट करने का, यानी कि डिस्काउंट को हम लोग क्या कर देंगे, क्रेडिट, क्रेडिट करेंगे, ठीक है। यानी यहाँ पे एंट्री बनने क्या वाली है, Rakesh account debit to discount account debit, और फिर एक और था ना, yes, to cash account debit, ठीक है, समझा। चलो फिर यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं, कितना तारीख, फोर्टीन तारीख। Rakesh account debit to discount account to cash account. कितना पेमेंट कर रहे हो बताओ, चालीस हजार का, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, इसके ऊपर हमें ना कितने का डिस्काउंट मिला, तो हमें टू परसेंट का डिस्काउंट मिला, तो चालीस हजार का टू परसेंट इधर कैलकुलेट कर लो। चलो कितना लिखा, चालीस हजार ना, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, यानी कि आठ सौ, ये लीजिए यहाँ पे आठ सौ लिख दिया, ठीक है। तो अभी हमारे पास से कितना कैश जाएगा, तो देखो चालीस हज़ार में से आठ सौ को माइनस कर दो, बताओ कितना आएगा, तो तीन हज़ार दो सौ आ जाएगा, नहीं तीन हज़ार नहीं, thirty nine thousand two hundred, right, यही आएगा ना, यस। तो ये हो गया हमारा मतलब कैश के सामने, क्योंकि इतना हमारे पास से कैश जाएगा और ये तो हमें डिस्काउंट मिल गया, यानी इतना पैसा तो हमें देना ही नहीं पड़ेगा, आठ सौ रुपये हमें नहीं देने पड़ेंगे, ठीक है। बात समझ में आई। चलो आगे चलते हैं, अगला ट्रांजेक्शन देखिएगा बच्चों बाईस तारीख को। इसमें क्या लिखा हुआ है कि make purchase, made purchases of rupees seventy thousand and amount paid by cheque, यानी कि हमने गुड्स खरीदा कितने का, सत्रह हज़ार का, और जो पैसा है ना वो हमने कैश में पे किया, ठीक है। ये तो सिंपल है, purchase account debit to cash account, क्योंकि कैश हमारे पास से जा रहा है। चलो फिर इसकी एंट्री फटाफट से कर देते हैं, है ना। देखो कुछ कुछ ट्रांजेक्शन्स कितने आसान होते हैं और कुछ कुछ में बहुत ज़्यादा घुमा देता है, लेकिन अगर आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो गई ना तो जर्नल आपको सच्ची बोल रही हूँ बहुत ही सिंपल लगेगा, ठीक है। बस आप लोग ना जर्नल जो चैप्टर था चैप्टर नंबर थ्री उसके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लो एक बार मेरे कहने से, जितने भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स दिए गए सबको एक बार आप सारी एंट्रीज को समझ लीजिए, फिर कोई भी जर्नल आने दो आप पक्का कर ही लोगे, ठीक है। चलो देखते हैं कितने तारीख का, बाईस तारीख का, फोर्टीन के बाद ट्वेंटी, एक मिनट रुको जी हाँ बाईस तारीख। क्या हुआ, हमने ना गुड्स परचेज किया या फिर सेल्स किया, गुड्स हमने खरीदा, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, purchases account debit to cash account. एक मिनट, कैश नहीं, क्योंकि हमने ये जो अमाउंट पे किया वो बैंक के द्वारा पे किया ना, चेक के द्वारा, यानी कि यहाँ पे बैंक आएगा, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। और अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया, सत्रह हजार, हम लिख देते हैं इधर सेवनटीन थाउजेंड, ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला देख लीजिएगा बच्चों, चौबीस तारीख को क्या लिखा है, लिखा हुआ है कि कैश सेल्स, यानी कि हमने कैश में सामान बेचा, ठीक है। तो इसकी एंट्री क्या होगी, अगर हम लोग कैश में सामान बेचेंगे तो उतना पैसा हमारे पास आएगा, यानी कि कैश अकाउंट को डेबिट करना होगा और जो सेल्स अकाउंट है उसे हमें क्रेडिट करना होगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं, चौबीस तारीख यहाँ पे डाल देते हैं और हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कैश अकाउंट डेबिट, थोड़ा नीचे लिखो, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। इसका अमाउंट देख लेते हैं कितना दिया गया, आठ हज़ार। ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया आठ हज़ार, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, अगला ट्रांजेक्शन देख लो बच्चों ट्वेंटी सेवन का। इसमें क्या लिखा हुआ है कि स्टेशनरी हमने परचेस किया, ठीक है। तो स्टेशनरी क्या होता है, एक्सपेंस होता है, एक्सपेंस बढ़े तो उसको डेबिट देने का, यानी कि स्टेशनरी अकाउंट को हम डेबिट दे देंगे और जो कैश अकाउंट है उसको हम क्रेडिट दे देंगे क्योंकि उतना कैश हमारे पास से जा रहा है, ठीक है। तो देखिएगा सत्ताईस तारीख का एंट्री हम इधर करते हैं, stationery account debit to cash account, इसका अमाउंट है तीन हज़ार, ठीक। आगे चलते हैं, अगला ट्रांजेक्शन देखिएगा अट्ठाईस तारीख को क्या लिखा हुआ है इसमें कि receive from Rashmi rupees thirty nine thousand by R T G S and discount allowed rupees one thousand. यानी कि हमने क्या किया, सुनिएगा ध्यान से, ये जो रश्मि है ना, इन्होंने हमको पेमेंट किया, रश्मि ने हमें पेमेंट किया, क्योंकि देखो रश्मि क्या है, रश्मि को हमने सामान बेचा था ना, ठीक है, तो वो हमें पेमेंट कर रही है कितना, थर्टी नाइन थाउजेंड, बराबर। और वो कैसे पेमेंट कर रही है, आर टी जी एस के थ्रू हमें पेमेंट कर रही है। तो आर टी जी एस ये बैंक के द्वारा दी जाने वाली सर्विसेज है, हम जानते हैं आर टी जी एस बोलो या फिर एन ई एफ टी बोलो या फिर और कोई भी अगर बैंकिंग टर्म आया ना तो वहाँ पे क्या लिखने का, बैंक अकाउंट ही लिखने का, ठीक है। और फिर हमने डिस्काउंट भी उसको दिया, डिस्काउंट कितने का दिया, एक हज़ार का दिया। तो यहाँ पर एंट्री क्या बनेगी सोचिए ज़रा, अगर आपके पास से पैसा आ रहा है, मतलब आपके पास पैसा आ रहा है तो जो आपका बैंक बैलेंस है वो बढ़ेगा, बैंक बैलेंस बढ़ा मतलब बैंक अकाउंट को डेबिट देना होगा, ठीक है। और ये जो डिस्काउंट हम दे रहे हैं, देखो डिस्काउंट यहाँ पे हम दे रहे हैं, हमें नहीं मिल रहा, हम डिस्काउंट दे रहे हैं, तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा, एक्सपेंस बढ़े तो डेबिट देने का, यानी कि डिस्काउंट अकाउंट को भी हम लोग यहाँ पे डेबिट देंगे। और फिर हम क्रेडिट किस, मतलब क्रेडिट किसको देंगे, तो ये जो रश्मि का अकाउंट है ना, रश्मि, ठीक है, इसे हम लोग क्रेडिट दे देंगे। इसके पीछे का कारण जानना है क्यों, क्योंकि देखो ये पहले हमारे लिए क्या थी, डेटर थी, अगर वो हमें पेमेंट कर दे रही है तो अब वो मतलब जो हमारा डेटर नाम का असेट है वो तो कम हो जाएगा ना, इसके लिए हम लोग इसे क्या करेंगे, क्रेडिट देंगे, ठीक है। चलो फिर एंट्री कर लेते हैं, कितने तारीख का, अट्ठाईस तारीख का। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, अभी बताया था ना आप लोगों को, बताओ, bank account debit Discount account debit to Rashmi's account, ठीक। इसका अमाउंट देख लेते हैं। तो देखिएगा हम्म, इन्होंने यहाँ पे लिखा है थर्टी नाइन थाउजेंड, जिसके ऊपर डिस्काउंट भी हम दे रहे हैं एक हज़ार का। देखिएगा बच्चों यहाँ पर अमाउंट कितना आएगा, तो हमारे बैंक में कितना पैसा आएगा, थर्टी नाइन थाउजेंड ना, तो इसके लिए हम इधर लिख देंगे थर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है। और देखो हमने डिस्काउंट भी दिया, कितने का डिस्काउंट दे रहे हैं हम, तो एक हज़ार का, इसके लिए हम इधर लिख देंगे एक हज़ार, ठीक है। और पूरा अमाउंट मिल करके कितना हो जाएगा, चालीस हज़ार, यानी कि चालीस हज़ार से जो हमारा मतलब ये जो रश्मि है ना, रश्मि पहले हमारे लिए क्या थी बच्चों, देखिए यहाँ पर आपको समझ में आएगा डेटर थी, है ना। तो चालीस हज़ार से जो हमारा डेटर है वो हो जाएगा कम, तो इसीलिए हम यहाँ पर लिख देंगे चालीस हज़ार, ठीक है। तो ये वाली एंट्री आपको समझ में आई ना कैसे किया हमने, यहाँ पर थर्टी नाइन थाउजेंड ही लिखिएगा क्योंकि आपको थर्टी नाइन थाउजेंड मिल रहा है ना इसके लिए, राइट। चलो आगे चलते हैं, अगला ट्रांजैक्शन देख लीजिएगा। अट्ठाईस तारीख के बाद से उनतीस तारीख का देखो क्या दिया है, पेड सैलरी, सैलरी पे किया, ये तो सिंपल है, सैलरी एक्सपेंस होता है, इसके लिए इसको डेबिट दे दो और हमारे पास से कैश जा रहा है यानी कैश अकाउंट को हम लोग क्रेडिट दे देंगे। तो देखिएगा ट्वेंटी नाइन तारीख को मैं इधर लिखती हूँ salary account debit to cash account, ठीक है। और इसका नरेशन क्या हो जाएगा बच्चों, देख लीजिए वहां पे लिखा हुआ है। अच्छा नरेशन तो हमें लिखना ही नहीं है, अमाउंट देख लेते हैं। अमाउंट है दस हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं दस हज़ार। फिर उसके बाद उनतीस तारीख का ही एक और ट्रांजैक्शन है, देखिए क्या लिखा हुआ है कि sold goods to Rashmi rupees twenty thousand, यानी कि हमने गुड्स बेचा, किसको बेचा, तो रश्मि को बेचा बीस हज़ार का, ठीक है। तो जब गुड्स हम बेच रहे हैं तो रश्मि हमारे लिए क्या बनेगी बच्चों, अगर हम गुड्स उसको बेच रहे हैं तो वो हमारे लिए डेटर ही बनेगी। डेटर मतलब असेट्स, असेट्स बढ़े तो उसको डेबिट देने का, यानी कि रश्मि के अकाउंट को हम डेबिट दे देंगे। और सेल्स क्या होता है, sales is an income, income यानी रेवेन्यू के अंदर आता है, रेवेन्यू बढ़े तो क्रेडिट देने का, यानी कि सेल्स अकाउंट को हम लोग क्रेडिट दे देंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखेंगे, Rashmi is account debit to, क्या बोला था मैंने, सेल्स अकाउंट, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया है, बीस हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं बीस हज़ार और यहाँ पर भी लिख देंगे बच्चों बीस हज़ार, ठीक है। चलो ये बातें आपको समझ में आ गई। अगला ट्रांजैक्शन देख लीजिएगा कितने तारीख का है, इकतीस तारीख का, थर्टी फर्स्ट का।
ठीक, क्या लिखा है इन्होंने, चलो एक बार पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा गया है कि bought goods from Rakesh rupees thirty six thousand and amount paid by cheque, यानी कि हमने क्या किया, गुड्स खरीदा राकेश के पास से और हमने जो अमाउंट है ना वो पे किया कैसे, चेक के द्वारा। तो बताइए यहाँ पे एंट्री क्या बनेगी, तो परचेज हमारे लिए एक्सपेंस होता है, यानी कि परचेज अकाउंट को डेबिट दे देंगे और ये पेमेंट हम कैसे कर रहे हैं, तो चेक के द्वारा, यानी बैंक में से हमारे पैसा जाएगा, इसके लिए बैंक अकाउंट को हमें करना होगा क्रेडिट। ठीक है, चलो यहाँ पे एंट्री कर देते हैं। क्या लिखेंगे students, purchase account debit to, क्या बोला था मैंने, टू बैंक अकाउंट। कितने का सामान खरीदा है, तो छत्तीस हजार का, तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चों थर्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, यस, तो हमने यहाँ पे सारी एंट्रीज कंप्लीट कर ली हैं, आप लोग देख सकते हो इतनी ही एंट्रीज दी गई थी ना, सबके सब हमने कर लिया है। अब हमें इसके बाद से क्या करना है, तो हमें ना लेजर प्रिपेयर करना है। ठीक है, लेजर बनाने के बाद हम किस पे जाएंगे, तो trial balance पे जाएंगे। ठीक है, तो कितने लेजर अकाउंट्स बनेंगे ये हमें कैसे पता चलेगा, तो देखिएगा आपको समझाती हूँ। यहाँ पे ये जो जर्नल एंट्री है ना, इसकी मदद से आपको समझ में आएगा कि हमें कितने लेजर अकाउंट्स बनाने होंगे। तो चलिए एक बार क्विकली हम लोग काउंट करते हैं। ठीक है, ध्यान से देखते जाइएगा। देखो पहला तो कैश अकाउंट बनेगा, दूसरा यहाँ पे कैपिटल अकाउंट बनेगा, तीसरा यहाँ पे परचेस अकाउंट बनेगा, चौथा ये राकेश का अकाउंट बनेगा। ठीक है, उसके बाद से फिर ये रश्मि, हाँ रश्मि का पांचवा, ठीक, और सेल्स कहीं पे आया था क्या, नहीं, ये छठवां हो जाएगा। फिर ये परचेज रिटर्न सातवां, और सेल्स रिटर्न ये एट्थ वन, फिर ये रश्मि का तो ऊपर हो चुका है ना, राकेश का भी हो चुका है, ये देखो डिस्काउंट वाला ये हो जाएगा आपका नौवां, और कैश तो ऊपर हो चुका है। फिर परचेज बैंक, बैंक नहीं हुआ ना, यस, तो ये हो जाएगा आपका टेंथ वन। फिर कैश सेल्स हो चुका है, स्टेशनरी इलेवेंथ वन, और क्या बैंक, ये देखो डिस्काउंट, इसके लिए भी हमें एक अलग से अकाउंट बनाना पड़ेगा, ये हो जाएगा ट्वेल्थ वन। आप बोलेंगे इधर डिस्काउंट तो बनाए, फिर इधर डिस्काउंट बनाने की क्या ज़रूरत है, तो देखो ध्यान से, ध्यान से मेरी बातों को सुनो। यहाँ पे देखो डिस्काउंट क्या हुआ है, ये क्रेडिट हुआ है, ये डिस्काउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है, यानी कि ये डिस्काउंट हमने दिया है, ये है डिस्काउंट अलाउड, और ये क्या है डिस्काउंट रिसीव्ड, ये हमें डिस्काउंट मिला है। ठीक है, चाहो तो यहाँ पे ना ब्रैकेट में आप लिख लो, ये क्या है डिस्काउंट, एक मिनट, ये डिस्काउंट हमने अलाउ किया है ना, तो चलो मैं इधर लिख ही देती हूँ पहले, तो यहाँ पे लिखो अलाउड वाला डिस्काउंट है ये, ठीक है, और ये कौन सा है, ये रिसीव वाला डिस्काउंट है। इधर कहीं पे ब्रैकेट में एक लिख लेना, या फिर आपको डेबिट क्रेडिट समझ में आता रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया इलेवेंथ वन, ये हो गया ट्वेल्थ वन। फिर उसके बाद और कुछ यहाँ पे देखो नया दिख रहा है, बाकी सब तो पुराना ही है। ठीक है, यानी बारह तो यहाँ पर हो गए। उसके बाद से देखिएगा जो वहाँ पे एक वो जो टेबल बना करके दिया गया था डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस, ठीक है? तो इसमें जो भी नाम दिए गए हैं ना, उतने अकाउंट्स हमारे पास होने चाहिए, ठीक है? तो देख लेते हैं एक बार, देखो मशीनरी अकाउंट, यहाँ पे कहीं पे मशीनरी आया क्या? नहीं आया ना, यानी हमें एक और अकाउंट बनाना पड़ेगा थर्टींथ वन वाला, कौन सा मशीनरी अकाउंट, ठीक है? फिर उसके बाद देखिएगा रश्मिज अकाउंट, तो रश्मि का अकाउंट तो हमने इधर काउंट कर लिया। फिर है परचेज सेल्स रिटर्न, ये सब आ चुका है, कैश बैंक स्टेशनरी ये भी आ चुका है, ठीक है? फिर उसके बाद परचेज रिटर्न वो भी हमने इधर काउंट कर लिया, सेल्स, हाँ सेल्स भी हमने काउंट कर लिया। देखो पवन्स कैपिटल, क्या हमने इसको काउंट किया था? नहीं ना, यानी एक और अकाउंट यहाँ पे बनेगा फोर्टीन्थ वन, कौन सा? पवन्स कैपिटल, ठीक है? और फिर उसके नीचे देख लीजिएगा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का अकाउंट हमने कहीं पे यहाँ पे मतलब काउंट किया क्या? नहीं ना, यानी एक और अकाउंट हमें बनाना पड़ेगा जिसका नाम होगा इंटरेस्ट अकाउंट, ठीक है? फिर उसके बाद क्या है राकेश अकाउंट, ठीक है, तो राकेश अकाउंट तो हमने इधर काउंट कर लिया है, मतलब कर ही लिया है। यानी कि टोटल यहाँ पे कितने अकाउंट्स बनेंगे, तो टोटल पंद्रह अकाउंट्स यहाँ पर बनने वाले हैं लेजर अकाउंट्स, ठीक है? तो आप लोग एक काम करो, सबसे पहले ये जो मैंने आपको जर्नल बताया ना, आप लोग इसे अपनी नोटबुक में लिख लीजिए, क्योंकि जब मैं आपको लेजर करवाऊंगी ना तो ये आपके सामने होना चाहिए। जब ये आपके सामने रहेगा तभी आप समझ पाएंगे इसको अच्छे से, ठीक है? इसीलिए मैं इसको मिटा देती हूँ, उसके बाद से स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर आप चाहो तो क्या कर लो, मतलब लिख लो, ठीक है? हाँ लिख लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो बार बार कहाँ कहाँ देखते फिरोगे, इसके लिए लिख लीजिए। चलिए इसको मैं मिटा देती हूँ। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और जो लेजर अकाउंट्स है ना इनको हम लोग बनाते हैं। तो देखिएगा मैंने लेजर अकाउंट का फॉर्मेट पूरा अच्छे से रेडी रखा है, जितने भी हमें यहाँ पे लेजर अकाउंट्स बनाने थे सब के सब मैंने बना लिए हैं। आप देख सकते हो कैश अकाउंट, कैपिटल, राकेश और राकेश अकाउंट, रश्मिज अकाउंट, फिर purchase account, sales account, purchase return, sales return, discount allowed, discount received, है ना। दो डिस्काउंट थे, मैंने आपको बताया भी था, एक तो था डिस्काउंट रिसीव्ड और दूसरा था डिस्काउंट अलाउड, ठीक है। डिस्काउंट रिसीव्ड का मतलब क्या होता है, अगर आप गुड्स परचेस कर रहे हो और सामने वाले पर्सन ने आपको क्या दिया, डिस्काउंट दिया, ठीक है, तो वो किसमें आएगा, डिस्काउंट रिसीव्ड में आएगा। और डिस्काउंट अलाउड क्या होता है, जैसे कि हमने मतलब हमने क्या किया, सामान बेचा, ठीक है, और हम सामने वाले पर्सन को डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, डिस्काउंट अलाउड होता है। Okay, next machinery account, stationery account, salary account, bank account और ये रहा आपका इंटरेस्ट अकाउंट, ठीक है। तो ये सारे अकाउंट्स आप लोग अपनी नोटबुक में बना लीजिए और मेरे साथ साथ आप लोग एंट्रीज मतलब पोस्टिंग करते जाइएगा, ताकि मैं जो भी बोलूँ आप सुन करके लिखते जाओ, इससे आपको समझ में भी आएगा अच्छे से और आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, इसीलिए फॉर्मेट बना लोगे तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो चलो अभी एंट्री करना शुरू करते हैं, मतलब पोस्टिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, जैसे कि ये जो क्वेश्चन नंबर नाइन है, देखो सबसे ऊपर एक टेबल दिया गया था डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो ये क्या है आपका, ये एक trial balance है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें के जो भी डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस है ना, सबसे पहले उनकी पोस्टिंग करनी पड़ेगी हमें लेजर के अंदर, ठीक है।
तो जो डेबिट साइड में है उन्हें हम क्या करेंगे, मतलब जो डेबिट बैलेंसेस हैं उन्हें हम लोग डेबिट साइड में लिखेंगे और जो क्रेडिट बैलेंसेस हैं उन्हें हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे। और कैसे लिखेंगे, ऐसे करके, जैसे डेबिट में लिखना है तो हम ऐसे लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, और अगर हमें क्रेडिट में लिखना है मतलब क्रेडिट बैलेंसेस को, तो क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो टेबल आप लोग देखते जाइएगा, आपके टेक्स्ट बुक में आपकी नज़र होनी चाहिए, ठीक है। एक बार टेक्स्ट बुक में देखो, एक बार इधर देखो। तो देखो डेबिट बैलेंसेस में सबसे पहले क्या है बच्चों, मशीनरी अकाउंट, ठीक है। तो ये डेबिट में है ना, तो आपको क्या करना है, मतलब मशीनरी अकाउंट में जाना है और डेबिट साइड, ठीक है। और जा करके आप लोग क्या लिखोगे, और देखो डेट आपको क्या डालना है पहले आप ये समझ लो। देखो ऊपर लिखा था ना, मतलब वो जो लाइन दी गई है नीले कलर में, उसको एक बार पढ़ो। चलो एक बार मेरे कहने से आप लोग पढ़ो। देखो क्या लिखा है, the following ledger balances were extracted from the books of Pawan Pawar Pune as on first July 2019, first July 2019, यानी कि आपको डेट क्या डालना है, 1 जुलाई 2019, ठीक है। चलो डाल देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 2019, ठीक, और जुलाई फर्स्ट, काफ़ी छोटा छोटा है पर आप लोग मैनेज कर लीजिएगा, है ना। बहुत मेहनत से मैंने ये पूरा फॉर्मेट बनाया है, बहुत सोच करके कि कैसे सारे अकाउंट्स को मतलब पूरा यहीं पे हम ला दें, है ना। नहीं तो ऐसे पार्ट्स पार्ट्स में करके आपको बताती फिर आपको समझ में नहीं आता। वैसे अगर आपके सामने सारा है ना, सब कुछ है, तो जैसे जैसे मैं पोस्टिंग करते जाऊंगी आप लोग देखते जाओगे, आपको समझ में आता जाएगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं मशीनरी अकाउंट, ये डेबिट में है ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स बताइए, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। चलो लिख देते हैं, मेरे साथ साथ आप लोग भी लिख सकते हो, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। और बाकी देखो फॉर्मेट कैसा होता है आप जानते ही हैं, ये देखो डेट पर्टिकुलर्स, फिर यहाँ पे आता है जे एफ, जगह नहीं थी इसके लिए मैंने नहीं लिखा, ओके चलो फिर भी लिख देते हैं। फिर यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा, date particulars J F amount, ठीक है। और आपको हर एक अकाउंट में ऐसे ही करना है, लिखना है, मैंने नहीं लिखा तो क्या हुआ, आपको अपनी नोटबुक में लिखना है, एग्जाम में भी लिखना है, ठीक है। Date particulars J F amount, date particulars J F amount. मेरे पास पूरा स्पेस नहीं था इसके लिए मैंने नहीं लिखा, लेकिन आप लोग अपनी नोटबुक में लिखिएगा, ठीक है। चलिए कहाँ पर थे, यहाँ पर थे ना, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक। अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया है, चार लाख चालीस हजार, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक। ये देखो अमाउंट भी इसमें नहीं आ रहा है, फिर भी इसमें मैं ला के रहूंगी एक, अरे इसको मिटा दूं क्या, तब आ जाएगा, ठीक है। आप समझ जाना ये जे एफ का ही कॉलम है, हाँ छोटा सा कर देते इसको, रुको, चलो आप समझ जाओगे ना ये जे एफ का कॉलम। यहाँ पर एक छोटी सी लाइन, चलो इसके साथ साथ खींच दिया। अब यहाँ पे अमाउंट लिख देते चार लाख चालीस हजार, जीरो एक, दो, तीन, ठीक है? आप लोग देख सकते हो क्या लिखा मैंने, चार लाख चालीस हजार, ठीक है? सुन करके लिखते जाओ अपनी नोटबुक में। फिर उसके बाद देखिए क्या है, रश्मि's अकाउंट। तो आपको रश्मि के अकाउंट में आना है। बताओ रश्मि का अकाउंट कहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है? तो ये डेबिट बैलेंस है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जा करके पहले तो डेट डाल दीजिएगा। चलिए आप लोग डेट डाल दीजिए मेरे साथ साथ, 2019, और फिर यहाँ पे क्या आएगा, जुलाई फर्स्ट, ठीक है? क्या लिखेंगे, to balance brought down. Amount लिख लेते हैं, तो कितना अमाउंट है यहाँ पर, सत्तर हजार, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स सेवेंटी थाउजेंड, ठीक, बात समझ में आ रही है। फिर उसके बाद देखिएगा क्या है, परचेजेस, तो परचेस अकाउंट में जाना है डेबिट साइड में और यहाँ पर जाकर के लिखिएगा 2019 और July first, to balance brought down, ठीक है। और इसका अमाउंट हम देख लेते हैं कितना दिया गया है, तो एक लाख तीस हज़ार, काफ़ी बड़े बड़े अमाउंट्स हैं, है ना। और जो हमारा कॉलम है वो काफ़ी छोटा है, पर हम इसमें ला के रहेंगे, लिख के रहेंगे इसको। एक लाख तीस हज़ार, वन थ्री ज़ीरो एक दो तीन, यस, वन लाख थर्टी थाउजेंड लिख दिया हमने। फिर उसके बाद नेक्स्ट वन क्या है, सेल्स रिटर्न। तो चलो सेल्स रिटर्न में आ जाओ, यहाँ पे डेट डालो 2019 जुलाई फर्स्ट, ठीक, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। इसका अमाउंट कम होना चाहिए शायद से, हम्म, चालीस हज़ार, ठीक है चलो ठीक। नेक्स्ट वन है यहाँ पर कैश, तो कैश अकाउंट में आपको आ जाना है। ये देखो कैश अकाउंट, यहाँ पर डालेंगे 2019 जुलाई first, to balance brought down, ठीक। अमाउंट इसका कितना आएगा स्टूडेंट्स, तो देख लीजिएगा अमाउंट यहाँ पे दिया गया है एक लाख, ठीक है। तो हम इधर लिख देते हैं वन लाख, एक दो तीन चार पाँच, यस आ गया। नेक्स्ट वन है यहाँ पर बैंक, तो बैंक अकाउंट में आ जाइए, बैंक कहाँ पर है, ये रहा, ठीक है। तो डेबिट साइड में आ जाओ, इधर डेट डालो 2019 जुलाई फर्स्ट, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, इसका अमाउंट एक लाख अस्सी हजार, ठीक, तीन जीरो दिखाई दे रहा है ना, वन लाख एटी थाउजेंड, कितने जीरो है, चार, एक आठ, फिर जाके चार जीरो, ओके। नेक्स्ट वन है यहाँ पे स्टेशनरी, तो स्टेशनरी अकाउंट कहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया, ठीक है। चलो आ जाओ और इधर लिखो 2019 जुलाई फर्स्ट, ठीक, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, अमाउंट कितना आएगा स्टूडेंट्स देख लीजिएगा, दो हज़ार। तो हम इधर लिख देंगे बच्चों दो हज़ार, ठीक है। चलो ये कम अमाउंट था, अच्छा हुआ। तो यहाँ पे डेबिट बैलेंसेस हमने सभी के सभी लिख लिए हैं। अब क्रेडिट बैलेंसेस पे आ जाइएगा दूसरे साइड में। देखो क्या है परचेज रिटर्न, तो परचेज रिटर्न कहाँ पर है, ये रहा, है ना। क्रेडिट में आपको आ जाना है, इधर आकर के डेट डालिएगा एक जुलाई का 2019, 2019 जुलाई फर्स्ट। बाय बैलेंस क्या लिखेंगे, देखो क्रेडिट साइड में लिखते तो बाय से शुरुआत होती है ना, मैंने आपको सिखाया था ना, यस। तो यहाँ पे लिखेंगे बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। चलो इसका अमाउंट देख लेते हैं कितना है, साठ हजार। तो यहाँ पर लिखिएगा साठ हजार, ठीक। नेक्स्ट वन है यहाँ पर देख लीजिए सेल्स। तो सेल्स अकाउंट में आपको जाना है कौन से साइड, डेबिट के क्रेडिट, तो ये क्रेडिट बैलेंस है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में जाना है। यहाँ पे डालिएगा 2019 जुलाई एक, जुलाई फर्स्ट, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया है, तो तीन लाख साठ हजार, ठीक है। ये भी काफी लंबा चौड़ा है, तीन छः चार जीरो, एक दो तीन चार, ये लीजिए आ गया, ये छः है, हम्म, तीन लाख साठ हजार, बराबर। नेक्स्ट है यहाँ पर पवन्स कैपिटल अकाउंट, तो इसे हम कहाँ पर लिखेंगे, तो ये जो कैपिटल अकाउंट हमने बनाया ना इसमें लिखेंगे, ठीक है। आप ये मत सोचो कि इधर पवन का नाम नहीं लिखा, तो देखो प्रोप्रिएटर तो वही है ना, तो ये कैपिटल अकाउंट उसी का है, आप ऐसे समझिए, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग 2019 जुलाई फर्स्ट, जुलाई एक, बाय बैलेंस ये एक है, कितना छोटा छोटा मुझे लिखना पड़ रहा है, ठीक, समझ जाएंगे ना, जुलाई बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। इसका अमाउंट देख लेते हैं कितना दिया गया है, चार लाख अस्सी हज़ार। चलो अब इसी में लिखना पड़ेगा, चार आठ कितना ज़ीरो, एक दो तीन चार, ठीक है, ये चार ज़ीरो है। और मुझे ना ये कुछ ठीक नहीं लग रहा, मैं थोड़ा अच्छे से लिखती हूँ इसको, जुलाई, ठीक है, और एक, हाँ अब थोड़ा अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट है यहाँ पर देख लीजिए कितना इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट अकाउंट इधर बनाया ना, डेबिट की क्रेडिट, क्रेडिट में जाइएगा, डेट डालिएगा पहले तो 2019 जुलाई फर्स्ट, ठीक है, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, ठीक है, मेरे साथ साथ लिखते जाओ, नहीं तो बाद में देखो इतना छोटा छोटा लिख रही हूँ आपको नहीं आया समझ, तो इसीलिए मेरे साथ साथ लिखते जाओ, लिखते जाओ, ठीक है। तो कितना दिया है इंटरेस्ट देखिएगा छः हज़ार, तो हम यहाँ पर लिख देंगे छः हज़ार, ठीक। अगला यहाँ पर क्या है स्टूडेंट्स देख लीजिए, राकेश अकाउंट, ठीक है, इसका अमाउंट कितना है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। तो राकेश अकाउंट हमने यहाँ पर बनाया है ना, चलो इसका डेट डाल देते हैं 2019 जुलाई फर्स्ट, जुलाई first, by balance brought down, फिफ्टी सिक्स थाउज़ेंड, ठीक, यस। तो हमने ये सारे क्रेडिट बैलेंसेस की भी पोस्टिंग कर दी है, आप लोग देख सकते हो। सब कुछ लिख लिया ना, कुछ छूटा तो नहीं है, देख लो अच्छे से। नहीं, सब कुछ हमने लिख दिया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, तो वो जो हमने जनरल एंट्रीज की थी ना, चलो अब उस पर आप लोग आ जाइए और एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, पोस्टिंग करते जाएँगे, ठीक है। तो देखिएगा एक तारीख का जो जनरल एंट्री है वो उसमें क्या लिखा हुआ है, कौन कौन से अकाउंट्स हैं यहाँ पे। एक तो कैश अकाउंट है, दूसरा है कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ना कैश अकाउंट में पोस्टिंग कर लेना है। तो चलिए कैश अकाउंट मतलब कैश अकाउंट में जाते हैं, बताइए डेबिट में जाएँगे कि क्रेडिट में जाएँगे। तो कैश अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है स्टूडेंट्स, डेबिट हुआ है ना। तो आपको कैश अकाउंट के डेबिट साइड में जाना है और जा करके आप क्या लिखेंगे, चलिए आपको समझाती हूँ। पहले हम लोग डेट डाल लेते हैं यहाँ पे एक तारीख, ठीक है। आपको ये देखना है कि कैश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट। तो कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, कैपिटल अकाउंट हुआ है ना। तो हम इधर क्या लिखेंगे, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है, टू कैपिटल अकाउंट। और कितने से ये क्रेडिट हुआ है वो भी लिख दो। तो देखो यहाँ पे अमाउंट लिखा हुआ है चालीस हजार, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं चालीस हजार, ठीक, समझ गए अच्छे से। फिर उसके बाद इसी में दूसरा अकाउंट कौन सा है, कैपिटल अकाउंट है ना, जो क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है। तो आपको कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाना है और फिर यहाँ पे आकर के डेट डालिएगा और हम क्या लिखेंगे, तो आप ये देखो कि कैपिटल अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट। तो यहाँ पे कैश अकाउंट हुआ है ना डेबिट, तो हम क्या लिखेंगे, बाय कैश अकाउंट। अमाउंट उसका कितना है, चालीस हजार, तो हम यहाँ पर लिख देंगे बच्चों चालीस हजार, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अगला देख लीजिएगा, चार तारीख को क्या लिखा हुआ है, purchase account debit to Rakesh account. तो यहाँ पे दो अकाउंट आए हैं, एक तो परचेज वाला, दूसरा राकेश, है ना। तो पहले हम लोग परचेज अकाउंट में चलते हैं, बताइए डेबिट में जाएँगे कि क्रेडिट में जाएँगे। तो परचेज अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जा करके पहले यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा चार, ठीक। अब आप ये देखिए कि परचेज अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट। तो बताइए कौन सा अकाउंट यहाँ पर क्रेडिट हुआ है, तो राकेश का अकाउंट क्रेडिट हुआ है, है ना। तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू राकेश अकाउंट, ठीक। और इसका अमाउंट देख लीजिए वहीं पर लिखा हुआ है सेवेंटी टू थाउजेंड, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया सेवेंटी टू थाउजेंड, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा अकाउंट कौन सा था, राकेश अकाउंट ना, तो आपको राकेश के अकाउंट में आना है, डेबिट की क्रेडिट। तो राकेश का अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, इसीलिए आपको क्रेडिट साइड में आना है और यहाँ पर आकर के डेट डाल दीजिएगा, ठीक है। अभी आप क्या लिखोगे, तो राकेश के अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, परचेज अकाउंट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय परचेज अकाउंट।
अमाउंट उतना ही आएगा सेवेंटी टू थाउज़ेंड, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिएगा, अगला यहाँ पर सात तारीख को क्या लिखा हुआ है, Rashmi's account debit to sales account. तो चलिए रश्मि के अकाउंट में जाते हैं, डेबिट में जाएँगे कि क्रेडिट में जाएँगे? तो रश्मि का अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो हमें डेबिट साइड में जाना है और जा करके यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा। फिर हम क्या लिखेंगे, तो आप ये देखिए कि रश्मि अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट है जो क्रेडिट हुआ है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सेल्स अकाउंट क्रेडिट हुआ है ना, तो हम क्या लिखेंगे, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। अमाउंट इसका देख लेते हैं, तो अमाउंट यहाँ पे दिया गया है तीस हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं बच्चों तीस हज़ार, ठीक है। चलो रश्मि का तो हो गया। दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, सेल्स अकाउंट है ना, तो सेल्स अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है कि क्रेडिट हुआ है, तो क्रेडिट हुआ है। तो आपको सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाना है और जा करके क्या लिखना है, तो देखो सेल्स के साथ कौन सा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो रश्मि का अकाउंट हुआ है डेबिट, है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है, डेबिट नहीं और क्रेडिट में जाना है, ठीक है। यहाँ पे जाकर के पहले तो डेट डालो तब बताती हूँ, जुलाई सात, ठीक है। ये देखो कितना छोटा, ये सात है, ठीक। क्या लिखेंगे, बाय, कौन सा अकाउंट है जो डेबिट हुआ है, तो रश्मि का अकाउंट, तो यहाँ पे लिखेंगे बाय रश्मि's अकाउंट। अमाउंट इसका देख लीजिए कितना दिया गया है, तो इसका अमाउंट है, अभी लिखा था ना तीस हजार, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चों तीस हजार, ठीक। तो हमने इसकी भी पोस्टिंग कर दी। चलो अब आगे बढ़ जाओ। अगला यहाँ पर क्या है, तो नौ तारीख का ट्रांजैक्शन देख लीजिएगा, मतलब entry Rakesh account debit to purchase return account, ठीक है। तो राकेश कहाँ पे है, ये रहे, है ना, राकेश का अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जाकर के पहले तो आप लोग डेट डाल दीजिएगा दो हज़ार उन्नीस जुलाई नौ, जुलाई नौ हमने डाल दिया, ठीक है। क्या लिखेंगे, तो देखिएगा राकेश अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो परचेज रिटर्न अकाउंट हुआ है क्रेडिट। तो हम इधर क्या लिखेंगे students, to purchase return account, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, टू परचेज रिटर्न अकाउंट। देखो इसमें नहीं आ रहा है, मैं थोड़ा नीचे ही चली जाती हूँ, परचेज रिटर्न अकाउंट, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिए कितना दिया गया है, तो इसका अमाउंट है अट्ठारह हज़ार, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी अट्ठारह हज़ार, ठीक है। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा था, परचेज रिटर्न ना, तो परचेज रिटर्न में हमें चले आना है, डेबिट की क्रेडिट, तो परचेज रिटर्न अकाउंट यहाँ पर हुआ है क्रेडिट, इसके लिए हमें क्रेडिट साइड में जाना है और जा करके हम यहाँ पे डेट डाल देंगे, ठीक है। परचेज रिटर्न अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो राकेश का अकाउंट हुआ है डेबिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय राकेश अकाउंट, ठीक है, और इसका अमाउंट देख लीजिए, अभी देखा था ना अट्ठारह हज़ार था शायद से, यस अट्ठारह हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगला देख लीजिएगा ग्यारह तारीख का, इसमें दो अकाउंट्स हैं, सेल्स रिटर्न और रश्मिज अकाउंट। तो पहले सेल्स रिटर्न में हम लोग चलते हैं, डेबिट जाएंगे कि क्रेडिट, तो सेल्स रिटर्न अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और फिर क्या लिखना है देखिएगा, पहले तो डेट डाल दीजिएगा, सेल्स कौन सा था, सेल्स रिटर्न, ठीक है, डेबिट में आ जाइए और ग्यारह तारीख यहाँ पे डाल दीजिए। फिर देखिए कि सेल्स रिटर्न अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, तो रश्मि का अकाउंट क्रेडिट हुआ है, तो क्या लिखेंगे, टू रश्मि's अकाउंट, ठीक है। और फिर इसका अमाउंट भी हम लिख देंगे, तो अमाउंट कितना है, चार सौ, ठीक। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा था, रश्मि का अकाउंट, तो रश्मि के अकाउंट के डेबिट में जाएंगे कि क्रेडिट में जाएंगे, तो देखिएगा रश्मि का अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है स्टूडेंट्स, क्रेडिट हुआ है ना, तो हमें क्रेडिट साइड में जाना है और जाकर के पहले तो हम डेट डालेंगे दो हज़ार उन्नीस, फिर क्या जुलाई, ठीक है ये जुलाई है, और कितना तारीख, ग्यारह तारीख, ठीक है। बहुत छोटा छोटा लिखना पड़ रहा है मुझे तो आज, जुलाई, बस आप लोग समझ जाओ, ठीक है। उसके बाद से छोटा रहे चाहे बड़ा रहे, जुलाई ग्यारह, ठीक है। आपको ये देखना है कि रश्मि के अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट, तो सेल्स रिटर्न अकाउंट हुआ है डेबिट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे students, by sales return account, ठीक है। इसका अमाउंट देख लीजिएगा कितना दिया गया है, फोर हंड्रेड, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फोर हंड्रेड, ठीक। समझ आ रहा है ना आपको, ये सेल्स रिटर्न है। रुको मैं नीचे तक ये लिख देती हूँ, क्या करें इसमें नहीं दिखाई दे रहा तो, फोर हंड्रेड, ठीक। तो इसके भी पोस्टिंग हमने कर ली। फिर उसके बाद देखिएगा अगला जो एंट्री है वो फोर्टीन तारीख का, यहाँ पे कौन कौन से अकाउंट्स आए हैं, तो पहला तो राकेश का अकाउंट, दूसरा है डिस्काउंट अकाउंट, तीसरा क्या है कैश अकाउंट। तो सुनिएगा ध्यान से, करना क्या है मैं आपको समझाती हूँ। सबसे पहले राकेश अकाउंट में हम लोग पोस्टिंग कर लेते हैं। तो राकेश अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो हमें डेबिट साइड में जाना है राकेश अकाउंट के, और जा करके पहले तो हम लोग डेट डाल देंगे कितना, फोर्टीन, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि राकेश अकाउंट के साथ कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं क्रेडिट। तो यहाँ पे दो अकाउंट्स हैं जो हुए हैं क्रेडिट, कौन कौन से, पहला तो है डिस्काउंट अकाउंट, दूसरा क्या है कैश अकाउंट। तो दोनों ही हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो लिखते हैं, क्या लिखेंगे देखिएगा, पहला हम लिखेंगे टू डिस्काउंट अकाउंट, ये क्या है, डिस्काउंट रिसीव्ड है कि अलाउड है? सोचिए और सोच करके बताइए मुझे कमेंट में, ठीक है, तब तक मैं लिखती हूँ। दूसरा यहाँ पे टू कैश अकाउंट, इसका अमाउंट देखिए यहाँ पे 800 है और कैश के सामने कितना आएगा, 39,200, और दोनों मिलाकर के 40,000 हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें दो और अकाउंट्स हैं, कौन कौन से, डिस्काउंट अकाउंट और कैश अकाउंट। तो डिस्काउंट रिसीव्ड में हमें जाना है या फिर अलाउड में जाना है, ये आपको कैसे समझ में आएगा, तो ध्यान से सुनो मेरी बातों को। डिस्काउंट रिसीव्ड का मतलब क्या होता है, अगर हमें डिस्काउंट मिला तो उसे हम इस नाम से जानते हैं, और अगर हमने डिस्काउंट दिया तो उसे हम इस नाम से जानते हैं, यानी डिस्काउंट अलाउड के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें डिस्काउंट मिला है या हमने दिया है, ये कैसे पता चलेगा, तो देखो अगर आप गुड्स को खरीदते हो तो आपको डिस्काउंट मिलता है, यानी कि डिस्काउंट रिसीव होता है, और अगर आप गुड्स बेच रहे हैं तो आप डिस्काउंट देते हो, यानी कि डिस्काउंट अलाउड, ठीक है। तो हमने राकेश के पास से सामान खरीदा था या बेचा था, देखो जरा, तो हमने ना राकेश के पास से सामान खरीदा था, ठीक है। तो इसीलिए ये मतलब ये जो डिस्काउंट यहाँ पे दिया गया है ये क्या होगा, डिस्काउंट रिसीव्ड होगा, ओके। वैसे आप लोग को एक बात बता देती हूँ, जब भी आप लोग जनरल एंट्री करते हो ना तो वहीं पे ब्रैकेट में लिख करके रख लिया करो, क्योंकि तभी आपको समझ में आता रहेगा कि हमें मिला या हमने दिया, ठीक है। तो ब्रैकेट में लिख लिया करो ये रिसीव्ड है या फिर अलाउड है। तो ये तो डिस्काउंट रिसीव्ड है ना। तो हमें इसके कौन से साइड जाना होगा, तो देखिएगा ये डिस्काउंट यहाँ पे क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, तो हमें क्रेडिट साइड में जाना होगा और जा करके यहाँ पे हम लोग डेट डाल देंगे और 2019 जुलाई, कितना जुलाई, तो कितने तारीख का है ये, 14, तो यहाँ पर डालेंगे 14। ये भी देखो और छोटा लिखना पड़ेगा, नहीं तो इसमें नहीं आ पाएगा। हम्म, क्या लिखेंगे, आपको ये देखना है कि डिस्काउंट रिसीव्ड के साथ कौन सा अकाउंट है जो हुआ है डेबिट। तो देख लीजिए कौन सा अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है स्टूडेंट्स, तो राकेश का अकाउंट, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय राकेश अकाउंट। अब अमाउंट आप कितना लिखेंगे, तो ध्यान से देखिएगा जो डिस्काउंट के सामने अमाउंट है ना वही आपको लिखना है, ठीक है। चलो यहाँ पर लिख दो 400, बस आपका काम खत्म, ठीक है। फिर यहाँ पे तीसरा अकाउंट कैश अकाउंट है ना, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में आइएगा और फिर से आकर के डेट डाल दीजिए 2019 और यहाँ पे डालिएगा जुलाई, कितना जुलाई है ये, एल वाई है, ठीक है, J U L Y, J U L Y July 14, ठीक है। आपको ये देखना है कि कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, तो राकेश का अकाउंट डेबिट हुआ है ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय राकेश अकाउंट, ठीक है। और कैश के सामने जो अमाउंट था उसे हम उठाएँगे और यहाँ पे ला करके लिख देंगे। तो कैश के सामने कितना अमाउंट था, 39,200, तो यहाँ पर हम लिख देंगे स्टूडेंट्स 39,200, ठीक है। मेरी बातें आपको समझ में आई कि नहीं, कैसे हमने पोस्टिंग की, ठीक है, अच्छे से आप लोग समझते हुए चलिए। ये देखिए डिस्काउंट कितना था, 800 था ना, मैंने कितना लिखा है, मैंने लिखा है 400, ये तो गलती हो गई, रुको यहाँ पे आएगा 800, ठीक, डिस्काउंट तो 800 का ही मिला था ना, देख लेते हैं, जी हाँ। चलो अब आगे चलते हैं, अगला ट्रांजैक्शन मतलब अगला यहाँ पे एंट्री देख लीजिएगा क्या दिया है, purchase account debit to bank account. तो आपको परचेज अकाउंट में जाना है, परचेज अकाउंट ये रहा, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है, यहाँ पे जाकर के डेट डालिएगा। आप देखिए कि परचेज के साथ कौन सा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो बैंक अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, टू बैंक अकाउंट, ठीक है, टू बैंक अकाउंट। और यहाँ पे अमाउंट कितना लिखेंगे, तो देखिए वहाँ पे अमाउंट बताया गया है सत्रह हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं सत्रह हज़ार, ठीक है। अभी हम फटाफट से एंट्री करने वाले हैं। फिर उसके बाद दूसरा यहाँ पे क्या है, बैंक अकाउंट जो हुआ है क्रेडिट, तो बैंक अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाइएगा, यहाँ पे जाकर के डेट डालिएगा दो हज़ार उन्नीस जुलाई ट्वेंटी टू, ठीक है। आप देखिए कि बैंक अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, तो परचेज अकाउंट हुआ है डेबिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, बाई परचेज अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना है सत्रह हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे सेवनटीन थाउजेंड, ठीक है। फिर उसके बाद अगला ट्रांजैक्शन, मतलब ट्रांजैक्शन नहीं है, ये क्या है, एंट्री है। तो अगला एंट्री चौबीस तारीख को देखिएगा, cash account debit to sales account. तो अब कैश अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है डेबिट, तो आपको डेबिट साइड में आना है और फिर आकर के यहाँ पे डेट डालिएगा चौबीस तारीख का, और देखिए कि कैश अकाउंट के साथ कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, तो सेल्स अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे बच्चों, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। और फिर यहाँ पर अमाउंट कितना आएगा, तो देख लीजिए वहाँ पे अमाउंट भी बताया गया है कितना, आठ हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे आठ हज़ार, ठीक। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, सेल्स अकाउंट है ना, जो यहाँ पर क्या हुआ है क्रेडिट हुआ है, तो हम लोग क्रेडिट साइड में जा मतलब जाएंगे और यहाँ पे जाकर के डेट डालेंगे। फिर क्या लिखेंगे, देखिए कौन सा अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है, कैश अकाउंट ना, तो हम इधर लिखेंगे बाय कैश अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा बच्चों, आठ हज़ार, तो ये लीजिए मैंने इधर आठ हज़ार लिख दिया, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई। फिर उसके बाद अगला ट्रांजेक्शन देख लीजिएगा ट्वेंटी सेवन का, क्या लिखा हुआ है, stationery account debit to cash account. तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, पहला अकाउंट आया है स्टेशनरी और दूसरा कैश, है ना। तो स्टेशनरी अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है स्टेशनरी अकाउंट के, और फिर जाकर के यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा कितना, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। आप देखिए कि स्टेशनरी अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, तो कैश अकाउंट हुआ है ना क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे पता है, यहाँ पे लिखेंगे टू कैश अकाउंट, ठीक है। और जो भी अमाउंट है उसे उठाइए और ला करके यहाँ पे लिख दीजिए, कितना है तीन हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे स्टूडेंट्स थ्री थाउजेंड, ओके। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, कैश अकाउंट है ना, तो अब आपको कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाना है। रुको मैं चलती हूँ, ये तीन हज़ार है, ठीक है। चलो कैश अकाउंट के क्रेडिट में जाते हैं और जा करके यहाँ पे डेट डालते हैं ट्वेंटी सेवन का। कौन सा अकाउंट इसके साथ डेबिट हुआ है, तो स्टेशनरी अकाउंट, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय स्टेशनरी अकाउंट।
ठीक है, अमाउंट कितना है? तीन हज़ार, तो ये लीजिए मैंने इधर तीन हज़ार लिख दिया, ठीक है। उसके बाद से अगला एंट्री देख लीजिएगा बच्चों, क्या दिया है, अट्ठाईस तारीख का bank account debit, discount account debit to Rashmi's account. तो सबसे पहले यहाँ पे बैंक अकाउंट आया है, चलो बैंक अकाउंट के डेबिट में हम जाते हैं और जा करके हम इधर डेट डालेंगे अट्ठाईस तारीख, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि बैंक अकाउंट के साथ कौन सा ऐसा अकाउंट है जो हुआ है क्रेडिट, ठीक है। अगर बैंक अकाउंट डेबिट हुआ है ना तो आपको क्रेडिट वाला देखना है। तो कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, रश्मि का अकाउंट। तो हम इधर क्या लिखेंगे, टू रश्मिज अकाउंट, ठीक है, यस। और अमाउंट कितना लिखोगे तो मैं आपको समझाती हूँ। देखो बैंक अकाउंट के सामने जो अमाउंट दिया गया है ना उससे ही आपको लिखना है, ठीक है। ये नहीं कि आप पूरा के पूरा लिख दो, मतलब वो जो चालीस हज़ार है वो पूरा आपको नहीं लिखना है। तो फिर कितना लिखना है बताओ, बैंक के सामने कितना अमाउंट है, थर्टी नाइन थाउजेंड है ना, देख पा रहे हो कि नहीं। तो हम इधर क्या लिखेंगे बच्चों, थर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है। चलो लिख देते हैं, यस। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिएगा यहाँ पे दूसरा अकाउंट कौन सा है, डिस्काउंट वाला है, ठीक है। तो ये डिस्काउंट रिसीव्ड है या फिर अलाउड है, आपको कैसे पता चलेगा? तो देखो मैंने आपको क्या बताया, देखो अगर ये डिस्काउंट रिसीव्ड है तो ये दूसरा वाला डिस्काउंट अलाउड ही होगा, है ना। मतलब जब भी हम लोग सेल्स करते हैं ना, आ, मतलब सामान बेचते हैं, तो जब भी हम डिस्काउंट देते हैं तो वो क्या होता है, डिस्काउंट अलाउड होता है, ठीक है। तो हमने रश्मि को सामान बेचा था, ओके, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, आपका डिस्काउंट अलाउड हो जाएगा, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, कौन से साइड में जाएँगे, तो डिस्काउंट अलाउड यहाँ पे डेबिट हुआ है ना, तो डेबिट साइड में आइएगा और आकर के पहले तो डेट डाल दीजिए 2019 जुलाई, है ना, कितना जुलाई, तो 28, हाँ 28 जुलाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बस मैं जे लिखती हूँ क्योंकि पूरा यहाँ पे आ नहीं रहा है, बस यहाँ पे 28 डाल देती हूँ, आप लोग समझ जाना, ठीक। आप देखिए कि कौन सा ऐसा अकाउंट है जो इसके साथ हुआ है क्रेडिट, तो रश्मि का अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय रश्मि's अकाउंट। और अमाउंट कितना लिखोगे, तो डिस्काउंट के सामने जो अमाउंट है ना उसे ही आपको लिखना है। क्या दिया गया है, एक हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे बच्चों एक हज़ार, ठीक है। बात समझ में आ रही है। उसके बाद से यहाँ पे तीसरा कौन है, रश्मि है ना, तो रश्मि के अकाउंट में जाइएगा, बताइए रश्मि कहाँ है यहाँ पर, ठीक है, जो क्या हुई है, क्रेडिट हुई है, तो आपको क्रेडिट साइड में जाना है और जाकर के पहले तो डेट डाल दो, ठीक है। अब देखिए कि रश्मि अकाउंट के साथ कौन-कौन से ऐसे अकाउंट्स हैं जो हुए हैं डेबिट, तो दो अकाउंट्स यहाँ पे डेबिट हुए हैं, पहला बैंक दूसरा डिस्काउंट, तो दोनों ही हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला हम लिख देंगे बाय बैंक अकाउंट और दूसरा क्या लिखेंगे, 28 तारीख को ही बाय डिस्काउंट अकाउंट। चलो अमाउंट कितना लिखोगे, तो बैंक अकाउंट के सामने कितना, मतलब कितना अमाउंट दिया गया है, थर्टी नाइन थाउजेंड, और इसके सामने कितना? एक हज़ार, दोनों मिलाकर के चालीस, ठीक है। चलो ये बात भी आप लोग को समझ में आई गई होगी। अगला यहाँ पे देखिएगा उनतीस तारीख का देख लीजिए बच्चों, यहाँ पे क्या दिया गया है, salary account debit to cash account, है ना। तो सैलरी अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और जाकर के पहले डेट डाल दीजिएगा 2019 जुलाई, कितना, 29, है ना। कौन सा अकाउंट है जो इसके साथ हुआ है क्रेडिट, तो कैश अकाउंट, तो हम इधर क्या लिखेंगे, टू कैश अकाउंट, ठीक है। और इसका अमाउंट कितना आएगा ये हमें कैसे पता चलेगा, तो देखो वहाँ पे लिखा गया है दस हज़ार, तो हम इधर लिख देते हैं दस हज़ार, यानी कि चार ज़ीरो, एक लिख करके चार ज़ीरो बढ़ा दो, ठीक है। फिर उसके बाद अगला यहाँ पर देखिएगा उसी में कैश अकाउंट है ना, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में आप लोग आइए और आकर के इधर डेट डालिएगा ट्वेंटी नाइन। फिर हम क्या लिखेंगे, कौन सा अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है उसके साथ सैलरी अकाउंट ना, तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाई सैलरी अकाउंट, ठीक है। और कितने से डेबिट हुआ है, तो दस हज़ार से, यहाँ पर लिख दीजिएगा दस हज़ार, ठीक है। वन लिख करके चार जीरो, एक दो तीन चार, बराबर, बात समझ में आई। अगला यहाँ पे देख लीजिए क्या है ट्वेंटी नाइन का, Rashmi's account debit to sales account. तो रश्मि अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो रश्मि अकाउंट के डेबिट साइड में आइएगा और यहाँ पर आकर के डेट डाल दीजिए, ठीक है। बताइए कौन सा अकाउंट है जो इसके साथ क्रेडिट हुआ है, तो रश्मि अकाउंट के साथ सेल्स अकाउंट क्रेडिट हुआ है, तो हम इधर क्या लिखेंगे बच्चों, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। और अमाउंट भी वहाँ पर दिया गया है, देख लीजिए अमाउंट कितना दिया है, तो यहाँ पर अमाउंट है बीस हज़ार, ठीक है, तो हम इधर लिख देंगे बीस हज़ार, ठीक। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, sales account, right. Sales account क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, तो आपको सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में जाना है और आकर के डेट डालिएगा। और फिर कौन सा अकाउंट यहाँ पे डेबिट हुआ है इसके साथ, रश्मि का अकाउंट, राइट। तो हम इधर क्या लिखेंगे, बाय रश्मिज अकाउंट, ठीक। चलो बताओ अमाउंट कितना था, बीस हज़ार, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों बीस हज़ार, ठीक है, यस। फिर उसके बाद यहाँ पे लास्ट वन देख लीजिएगा, purchase account debit to bank account. तो परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में आइए, क्योंकि वो क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, इकतीस तारीख डालिएगा। और फिर कौन सा अकाउंट इसके साथ हुआ है क्रेडिट, तो आप लोग देख सकते हो बैंक अकाउंट हुआ है क्रेडिट, तो हम इधर क्या लिखेंगे बच्चों, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। और इसका अमाउंट लिख लीजिए, वहां पे लिखा हुआ है कितना, थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो मैंने इधर लिख दिया थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, परचेज अकाउंट, परचेज नहीं, अच्छा ये तो हो गया ना। दूसरा है बैंक अकाउंट, जो यहाँ पे क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, तो बैंक अकाउंट के क्रेडिट में जाइएगा और आकर के यहाँ पे डेट डालिए। फिर बताइए इसके साथ कौन सा अकाउंट हुआ है डेबिट, तो परचेज अकाउंट हुआ है डेबिट, तो इसीलिए हम क्या लिखेंगे, बाय परचेज अकाउंट थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, यस। तो सारी पोस्टिंग हमने कर दी है, आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले हमने वो जो trial balance के अंदर डेबिट और क्रेडिट बैलेंसेस दिए गए थे उनको हमने पोस्ट किया। उसके बाद से जो हमने जर्नल एंट्रीज पास करी थी, ठीक है, उसकी भी पोस्टिंग हमने कर दी है। अब हमें क्या करना है, एक एक करके सारे अकाउंट्स को क्लोज करते जाना है, ठीक है। तो चलो फिर देरी किस बात की, वो मतलब वो काम भी हम लोग फटाफट से कर लेते हैं और फिर उसके बाद trial balance कैसे बनाना है वो मैं आपको बताऊंगी। पहले हम अकाउंट्स को क्लोज करते हैं, ठीक है। अगर हम इधर का टोटल करें तो कितना आएगा, एक लाख, फिर ये चालीस और ये आठ हज़ार, यानी कि one lakh forty eight thousand इधर आएगा debit balance one lakh forty eight thousand, ठीक है। और अगर हम इधर का टोटल करें तो कितना आएगा, thirty nine thousand two hundred, three thousand और टेन थाउजेंड, मतलब इधर वाला अमाउंट ही ज़्यादा है, ठीक है। तो हमने क्या सीखा है कि जिधर वाला अमाउंट ज़्यादा रहता है, मतलब जो अमाउंट ज़्यादा रहता है उसे हम क्या करते हैं, दोनों साइड में लिख देते हैं। तो ये जो है ना one lakh forty eight thousand, इसे हम क्या करेंगे, इस साइड भी लिखेंगे और इस साइड भी लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं students one lakh forty eight thousand, ठीक है, one lakh forty eight thousand इधर लिख दिया। चलो अब उस साइड भी लिख देते हैं, इसी के सामने हम लिखेंगे आजा आजा, हाँ यहाँ पर, ठीक है, वन फोर एट कितना जीरो, तीन जीरो, एक दो तीन, ठीक है, समझ गए ना। फिर उसके बाद आपको ये देखना है कि यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, तो ये हमें कैसे पता चलेगा, हमें क्या करना होगा, इन सभी को प्लस करके इसमें से माइनस करना होगा, है ना। तो देख लीजिएगा दस हज़ार और ये तीन हज़ार कितना हो जाएगा, तेरह हज़ार, तेरह हज़ार और ये thirty nine thousand two hundred, देखो thirty nine thousand two hundred और इसमें तेरह हज़ार को जोड़ देंगे तो जीरो जीरो दो नौ तीन कितना होता है, नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, फिर एक आ गया तीन एक चार एक पाँच, यानी कि fifty two thousand two hundred. तो हम लोग इसमें से माइनस कर देते हैं fifty two thousand two hundred को, तो फिफ्टी, एक मिनट कितना आया है, one lakh forty eight thousand, ठीक है, two hundred, right, fifty eight thousand two hundred, सही है ना। ये इसके नीचे आएगा जीरो जीरो टू एट और फाइव, ठीक है। चलो माइनस करते हैं जीरो जीरो, दस में से दो गया तो आठ, और सात में से सत्रह में से आठ जाएगा तो कितना आएगा। रुको मैं ना कैलसी से ही कर देती हूँ, ठीक है। आप लोग, आप लोग को देखो एग्जाम में कैलसी यूज़ करना नहीं मिलेगा, लेकिन मैं यहाँ पे कर रही हूँ, आप लोग मत करना, हाँ आप लोग अच्छे से करना। रुको एक बार मैं ये रीचेक भी कर लेती हूँ। जी हाँ सही है। फिर one lakh forty eight thousand में से इसको माइनस करना है, fifty two thousand two hundred आया था ना, ये देखो मैं गलती लिख रही थी, हाँ minus fifty two thousand two hundred, तो यहाँ पे आएगा ninety five thousand eight hundred, है ना। तो हम इधर लिख देते हैं, देखिए यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आपका आएगा ninety five thousand eight hundred. इसको चाहिए तो ऐसे पेंसिल से ना ऐसे सर्कल करके आप लिख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे डेट कौन सा डालेंगे तो हम जानते ही हैं, लास्ट डेट आता है, बताइए, और ये जुलाई है ना, तो जुलाई इकतीस दिनों का होता है, राइट। तो यहाँ पे डालेंगे थर्टी फर्स्ट, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरिड डाउन। याद है ना आप लोगों को, भूले तो नहीं, हर बार हम कैसे लिखते थे वैसे ही लिखना है, ठीक है। फिर इसको हम ट्रांसफर करेंगे नेक्स्ट मंथ में, तो क्या लिखेंगे बताइए, जुलाई के बाद क्या आता है, अगस्त आता है ना, तो यहाँ पे आएगा अगस्त एक तारीख, ठीक है। क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, बोलो अमाउंट कितना आएगा? Ninety five thousand eight hundred लिख देते हैं यहाँ पे ninety five thousand eight hundred. चलो अब इसका टोटल करते हैं। तो यहाँ पर तो इस साइड तो कुछ है ही नहीं, बस इधर ही है। चलो लिखते हैं कितना है, चार लाख अस्सी हज़ार और ये चालीस हज़ार, तो टोटल मिला करके कितना हो जाएगा, रुकिए आपको बता देती हूँ। और यही अमाउंट हम लोग दोनों साइड में लिखने वाले हैं, है ना, इस साइड भी लिखेंगे और उस साइड भी लिखेंगे। ज़ीरो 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 मतलब चार ज़ीरो और ये आठ चार बारह, यानी कि पाँच लाख बीस हज़ार, ठीक है, ये इतना ही होगा। एक बार देख लेते हैं, चार लाख अस्सी हज़ार प्लस चालीस हज़ार, जी हाँ पाँच लाख बीस हज़ार, ठीक है। तो ध्यान से सुनो मेरी बातों को, मैंने क्या बोला, फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये देखिए मैं लिख रही हूँ यहाँ पे फाइव टू ज़ीरो एक दो तीन, ठीक है, क्या है ये फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। और इधर भी इतना ही अमाउंट आएगा फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक, यस। और यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, उतना ही आएगा फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो यहाँ पे हम डालेंगे दो हज़ार उन्नीस और जुलाई थर्टी फर्स्ट, राइट। फिर क्या लिखेंगे, टू बैलेंस कैरिड डाउन, और यही वाला अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा पाँच लाख बीस हज़ार। यस, तो ये हो गया आपका बैलेंसिंग फिगर। इस तरीके से सर्कल में आप कर सकते हो, ठीक। फिर इसे हम अगले महीने में लेकर के जाएंगे तो यहाँ पर लिखेंगे अगस्त एक तारीख, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। देखो ये लिखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि देखो ये वाला जो अमाउंट हम लिख रहे हैं ना ब्रॉट डाउन करके, इसे ही हम लोग क्या करने वाले हैं, trial balance में लिखने वाले हैं। इसके लिए इसे आप लोग लिखिएगा ज़रूर। पाँच दो ज़ीरो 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 तीन ज़ीरो, अरे ये देखो तीन ज़ीरो नहीं चार ज़ीरो आएगा, पाँच दो एक दो तीन चार, ठीक है, चार ज़ीरो, पाँच लाख बीस हज़ार, बराबर। चलो अब इसका टोटल कर देते हैं। ये अकाउंट हमने क्लोज कर दिया, ये भी क्लोज कर दिया, अब बारी इसकी है, है ना। तो कौन सा अमाउंट ज़्यादा होगा, थर्टी नाइन, फिर ये एटीन और ये एट हंड्रेड। और अगर मैं इधर का करूँ तो मेरे ख्याल से यही वाला ज़्यादा होगा, एक बार देख लेते हैं। एटीन थाउजेंड, फिर उसके बाद क्या है eight hundred, thirty nine thousand two hundred, यानी कि यहाँ पे आ गया फिफ्टी एट थाउजेंड, ठीक है। मतलब ये तीनों को मिला करके फिफ्टी एट थाउजेंड और इन दोनों को मिला करके ज़्यादा आएगा, मतलब यही वाला अमाउंट हम क्या करेंगे दोनों साइड में लिखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसका टोटल कितना आता है, क्योंकि यही तो हमें लिखना होगा ना। तो यहाँ पर इस तरीके से दो लाइन हम खींच देंगे और फिर इसके सामने यहाँ पर भी दो लाइन खींचेंगे, है ना, और इसके अंदर अमाउंट लिखेंगे। तो कितना आएगा, तीन ज़ीरो का तीन ज़ीरो, छः दो कितना होता है आठ होता है, सात और पाँच कितना बारह, यानी कि एक लाख अट्ठाईस हज़ार, ठीक है, इतना ही आएगा ना। छः दो आठ और सात पाँच, हाँ सही है बारह, यानी कि one lakh twenty eight thousand. देखिए मैं यहाँ पे लिख रही हूँ छोटा छोटा, one lakh twenty eight thousand, तीन ठे ज़ीरो, ठीक है, इधर भी और इस साइड भी आएगा एक दो आठ और तीन थे ज़ीरो, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, तो one lakh twenty eight thousand में से ना माइनस करना होगा इसके टोटल को, ठीक है। तो इसका टोटल कितना आया था, फिफ्टी एट थाउजेंड आया था ना, तो मैं इसमें से माइनस करूंगी, ध्यान से समझिए। फिफ्टी एट थाउजेंड को हम माइनस करेंगे तो जीरो जीरो जीरो, आठ में से आठ गया तो जीरो, बारह में से पाँच गया तो सात, यानी कि यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, सत्तर हज़ार। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चों सत्तर हज़ार, ठीक है। इसको मैं एक सर्कल में कर दूँ या फिर आप समझ जाएंगे। ये देखिए, ये आ, मैंने एक सर्कल में कर दिया। आप लोग ना एग्जाम में ये पेंसिल से कीजिएगा, ऐसे पेन से मत कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे डालेंगे इकतीस तारीख, क्या लिखेंगे, to balance carry down, balance carry down. फिर यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन अगस्त महीने में ले जा करके, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे अगस्त एक तारीख, कितना, एक, by balance brought down, amount कितना आएगा, सत्तर हजार। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पे सत्तर हजार लिख दिया और यहाँ पर हमने ये राकेश के अकाउंट को भी कर लिया है क्लोज, ठीक। अभी अगले अकाउंट की बात करते हैं, रश्मि का अकाउंट है ना। तो कौन सा वाला साइड ज़्यादा होना चाहिए, तो ये चालीस, चालीस हज़ार चार सौ इधर होगा, मतलब यही वाला ज़्यादा होगा, ठीक है। तो चलो हम इसको जोड़ते हैं, सत्तर और तीस कितना हो जाएगा, एक लाख, और इसमें ये बीस को जोड़ देंगे तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो हम इस अमाउंट को दोनों साइड में लिखने वाले हैं, यानी कि इस साइड भी लिखेंगे और इस साइड भी लिखेंगे, इसके सीधे में ला करके वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हज़ार, ठीक है। ये ति-, अ, कितना ज़ीरो है, चार ज़ीरो है, तीन नहीं चार, उसमें चार ज़ीरो होता है ना, हाँ। देखिए एक दो और ये चार ज़ीरो बराबर, इधर भी वही हमें करना है। देखो वन टू कितना ज़ीरो, एक दो तीन चार, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। और अगर मैं इसका टोटल करूँ तो कितना आएगा, तो चालीस और ये चार, यानी कि फोर्टी, रुकिए, forty four thousand four hundred, right. एक मिनट, इतना ही आएगा ना, चालीस हज़ार और उसमें चार सौ जोड़ेंगे तो चालीस हज़ार चार सौ हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, तो एक लाख बीस हज़ार में से इसको माइनस करना होगा। चलो माइनस करके देखते हैं कि बैलेंसिंग फिगर कितना आता है। तो ज़ीरो ज़ीरो, दस में चार गया तो छः, नौ यहाँ पे आ जाएगा, ग्यारह में चार गया तो सात आएगा ना, सेवेंटी नाइन थाउजेंड। रुको मैं माइनस करके देखती हूँ एक बार। अच्छा माइनस करना था ना, चार ज़ीरो चार double zero, seventy nine thousand six hundred, मैंने सही तो बताया था, ठीक है। तो यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा, seventy nine thousand six hundred, okay. ये है आपका बैलेंसिंग फिगर। यहाँ पे थर्टी फर्स्ट डालेंगे और क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन। और फिर इसे अगले महीने में हम लोग ट्रांसफ़र करेंगे, क्या लिखेंगे, अगस्त एक तारीख टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। इधर एक तारीख डालेंगे और लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन।
चलो बताओ अमाउंट कितना आएगा? तो seventy nine thousand six hundred ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया। और इस तरीके से ये जो रश्मि का अकाउंट था ये भी हमने कर दिया है क्लोज, ठीक है? बात समझ में आ रही है ना इतनी? चलो अब अगला अकाउंट देखते हैं, परचेज अकाउंट, और हम इसको क्लोज करते हैं, ओके? अगर मैं ये सारे अमाउंट्स को जोड़ूं तो कितना आएगा? One lakh thirty thousand, seventy two thousand. चलो अलग से आपको जोड़ करके बताती हूँ। ये एक लाख तीस हज़ार, फिर उसके बाद से seventy two thousand, seventy two यहाँ पे आएगा, ठीक। फिर क्या है सत्रह हज़ार और ये हो गया छत्तीस हज़ार, ठीक है। तो तीन ज़ीरो ऐसे लाइन से करके इधर लिख दो। फिर दो सात दो नौ, नौ छः पंद्रह का पाँच, एक आ गया, सात तीन दस एक ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह तीन पंद्रह, फिर एक आ गया, मतलब दो लाख पचपन हज़ार, ठीक है बच्चों। एक बार रुको, मैं कैलसी से भी इसको जोड़ करके देख लेती हूँ। एक लाख तीस हज़ार plus seventy two thousand plus सत्रह हज़ार थर्टी सिक्स, दो लाख, हाँ सही है, दो लाख पचपन हज़ार, ठीक है। तो ये अमाउंट हम क्या करेंगे, दोनों साइड में लिख देंगे क्योंकि इधर तो कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पर लिखिएगा two lakh fifty five thousand, दो पाँच पाँच और कितना जीरो, तीन जीरो आएगा, एक दो तीन, समझेगी नहीं, दो पाँच पाँच एक दो तीन, ठीक है। और यही तीन जीरो इस साइड भी आ जाएगा। देखिए यहाँ पर दो पाँच पाँच एक दो तीन, ठीक है, तीन जीरो यहाँ पर। अब हमें क्या करना है, तो यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन भी करना पड़ेगा और ब्रॉड डाउन भी करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर डालेंगे 2019 जुलाई थर्टी फर्स्ट, ठीक है। क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन। तो कितना बैलेंस यहाँ पर कैरी डाउन होगा, तो जितना है उतना हो जाएगा दो लाख पचपन हजार। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं two lakh fifty five thousand, ठीक है। ये तीन टे जीरो है, ये आ गया बैलेंसिंग फिगर। अब इसको चलो अगले महीने में लेकर के आ जाओ। इस साइड क्रॉस करना होता है, जानते हो ना, चलो क्रॉस कर दो। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग अगस्त एक तारीख, क्या लिखेंगे, to balance brought down. Amount कितना आएगा, उतना ही आएगा, two lakh fifty five thousand. तो दो पाँच पाँच तीन टे जीरो, ठीक है। चलो ये देखो मैंने यहाँ पे परचेज अकाउंट पे क्लोज कर दिया। अब बारी है सेल्स अकाउंट की, ठीक है। तो सेल्स अकाउंट को भी हमें क्लोज करना पड़ेगा। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिएगा अमाउंट्स को जोड़ना पड़ेगा। तो बताओ कितना आएगा, ये तीन लाख साठ हजार, आठ हजार और ये बीस हजार, तो तीन लाख साठ हजार और बीस हजार कितना हो जाएगा, तीन लाख अस्सी हजार। उसमें हम आठ जोड़ देंगे तो तीन लाख कितना हो जाएगा, अस्सी हजार, है ना। एक मिनट, तीन लाख अस्सी हजार में अगर मैं ये आठ हजार को जोड़ दूं तो three lakh eighty eight thousand आएगा, है ना। दोनों साइड में हमें यही वाला अमाउंट लिखना पड़ेगा। एक बार क्रॉस चेक भी कर लेते हैं हम लोग।
Three lakh eighty eight thousand, ठीक है। और ये अमाउंट हम क्या करेंगे, दोनों साइड में लिख देंगे। ध्यान से देखो कैसे मैं लिख रही हूँ, यहाँ पे तीन आठ आठ और तीन टे ज़ीरो भी लिखना है, समझ गए ना, three lakh eighty eight thousand. और इस साइड भी इतना ही लिखेंगे, ठीक। और यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पर डालेंगे 2019 और जुलाई thirty first, to balance carry down, कितना, इतना ही आएगा, three lakh eighty eight thousand, ठीक है। चलो इसे अगले महीने में लेकर के चलो, अगस्त फर्स्ट, क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पर, हम यहाँ पे लिखेंगे बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना, three lakh eighty eight thousand, ठीक है, समझ गए। तो ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया। अब बारी है परचेज रिटर्न की, तो चलो अब इसको भी जोड़ देते हैं। तो अट्ठारह हज़ार और ये साठ हज़ार दोनों मिला करके कितना हो जाएगा, सेवेंटी एट थाउजेंड, इतना ही होगा ना। तो सेवेंटी एट थाउजेंड वाला जो अमाउंट है ये हमें दोनों साइड में लिखना होगा, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर भी सेवेंटी एट थाउजेंड ही आएगा, आप जानते ही हैं। तो यहाँ पे डालेंगे दो हज़ार उन्नीस जुलाई thirty first, to balance carry down, कितना आएगा, सेवेंटी एट थाउजेंड, ठीक। फिर इसे अगले महीने में लेकर के चलो, अगस्त एक, ये गोला थोड़ा अच्छे से बनाना था, हम्म, ये जे को पूरा मिटाई दिया, ठीक है चलो। By balance brought down, amount कितना आएगा, उतना ही आएगा सेवेंटी एट थाउजेंड। तो हम इधर लिख देते हैं बच्चों सेवेंटी एट थाउजेंड, ठीक है, बात समझ में आई? यस। तो हमने यहाँ पे परचेज रिटर्न अकाउंट को भी क्लोज कर दिया है। अब बारी है सेल्स रिटर्न की, ठीक है। तो कौन सा वाला ज़्यादा होना चाहिए एक बार देखो आप, तब तक मैं बताती हूँ आपको। ये चालीस हज़ार और वो तीस हज़ार, मतलब यही वाला ज़्यादा होगा, है ना। तो इसी अमाउंट को हम लोग क्या करने वाले हैं, दोनों साइड में लिखने वाले हैं। तो कैसे आएगा देखो, कितना आएगा यहाँ पर? चालीस हज़ार चार सौ। देखो चालीस हज़ार चार सौ और इधर भी उतना ही आएगा। और बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा? अगर मैं इसमें से इसको माइनस कर दूं तो चालीस हज़ार चार सौ में से माइनस कर दिया जाए तीस हज़ार को, हम्म, दस हज़ार चार सौ, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आपका आया है ten thousand four hundred, right. और इस अमाउंट को हम लोग क्या करने वाले हैं, इस तरीके से लिखने वाले हैं। यहाँ पे डालेंगे थर्टी फर्स्ट, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक। और फिर इसे अगले महीने के लिए हम लोग लिखेंगे, रुकिए, ठीक, क्या लिखेंगे, अगस्त, इधर डालेंगे अगस्त एक तारीख, है ना। फिर लिखेंगे ये एक है, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, फिर यहाँ पर दस हज़ार चार सौ हम लिख देंगे, ठीक, टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड। बातें मेरी समझ में आ रही है कि नहीं आप लोगों को? Yes, ten thousand four hundred हमने यहाँ पर लिख दिया। तो इस तरीके से सेल्स रिटर्न अकाउंट भी यहाँ पर क्लोज हुआ। अब बारी किसकी है, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट की, ठीक है। तो डिस्काउंट रिसीव्ड में ज़्यादा कुछ है नहीं, देखो यहाँ पे एट हंड्रेड है तो एट हंड्रेड को हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे। यहाँ पे लिख दिया एट हंड्रेड और इधर भी आ जाएगा एट हंड्रेड, ठीक है। और बैलेंसिंग फिगर भी इतना ही आएगा एट हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे डालेंगे डेट दो हज़ार उन्नीस जुलाई thirty first, to balance carried down, ठीक। और एट हंड्रेड आ गया बैलेंसिंग फिगर। फिर इसको अगस्त महीने में ले जा करके लिख दो, अगस्त एक तारीख को क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना अमाउंट आएगा, एट हंड्रेड। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों एट हंड्रेड, ठीक है। बात समझ में आ रही है आपको। अब डिस्काउंट अलाउड की हम बात कर लेते हैं तो कितना है, एक हज़ार। तो ये वाला अमाउंट दोनों साइड में हम लिख देंगे एक हज़ार, ठीक है। और इस साइड भी इतना ही आएगा एक हज़ार, ठीक। फिर यहाँ पर, अ, बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, एक हज़ार ही आएगा। यहाँ पे डालेंगे दो हज़ार उन्नीस जुलाई थर्टी फर्स्ट, ठीक है। क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, यस, और फिर यही वाला अमाउंट यहाँ पे अगले महीने के लिए हम लिख देंगे अगस्त एक तारीख का। क्या लिखेंगे, ये अगस्त है, एक तारीख, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना अमाउंट आएगा, वन थाउजेंड। ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया वन थाउजेंड, ठीक है। बातें समझ में आ रही है आप लोगों को? यस, तो यहाँ पर हमने ये सारे अकाउंट्स भी क्लोज कर लिया, आप लोग देख सकते हो। अब बारी है ये पांचों अकाउंट्स की, पांच है ना, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो चलो इनको भी फटाफट से क्लोज कर लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा मशीनरी के डेबिट साइड में कितना है, चार लाख चालीस हज़ार, तो यही इसका टोटल हो जाएगा, है ना। तो इसे हम क्या करने वाले हैं स्टूडेंट्स, दोनों साइड में लिखने वाले हैं। देखिएगा चार लाख चालीस हज़ार, ठीक है, काफ़ी बड़ा अमाउंट है, चार चार एक दो तीन चार, यानी कि चार ज़ीरो और फिर ये चार चार है, ठीक है। और इस साइड भी हम लोग यही वाला अमाउंट लिखने वाले हैं, चार लाख चालीस हज़ार। तो चलो लिख देते हैं चार चार और कितना ज़ीरो, एक दो तीन चार, ठीक है, दो तीन चार, ठीक है, आप समझ जाइए चार ज़ीरो है। फिर यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर भी उतना ही आएगा, दो हज़ार उन्नीस जुलाई थर्टी फर्स्ट, ठीक है, जुलाई थर्टी फर्स्ट। क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पर लिखेंगे by balance carry down, amount कितना आएगा, फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। चलो यहाँ पे फिर से अभी लिखना पड़ेगा चार लाख चालीस हज़ार, कोई बात नहीं, सब लिख लेंगे, ठीक, यस। चलो अब इसको अगले महीने में ला करके लिख दो अगस्त एक तारीख, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस, ये एक है नीचे में लिखती हूँ, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। चलिए बताइए अमाउंट कितना आएगा, तो अमाउंट यहाँ पे वही आएगा फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, तीन चार, ठीक है। ये हो गया आपका चार लाख चालीस हज़ार, है ना। तो यहाँ पर हमने ये मशीनरी अकाउंट को भी क्लोज कर दिया है। अब बारी है स्टेशनरी अकाउंट की। तो देखिएगा स्टूडेंट्स कौन सा अमाउंट ज़्यादा रहेगा, इसी साइड का कितना होगा दो हज़ार और तीन हज़ार कितना हो जाएगा पाँच हज़ार, ठीक है। तो ये जो पाँच हज़ार है ना, इसे ही हम लोग क्या करने वाले हैं, दोनों साइड में लिखने वाले हैं, ठीक है। ये पाँच हज़ार को इधर भी लिखेंगे और इस साइड भी हम लोग लिखने वाले हैं बच्चों पाँच हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, यहाँ पे डालेंगे जुलाई थर्टी फर्स्ट, ठीक है। और क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है, यहाँ पे थर्टी फर्स्ट आएगा, तीन और एक, बाय बैलेंस कैरी डाउन, मेरे साथ साथ लिख सकते हो आप लोग पाँच हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद बैलेंस ब्रॉट डाउन भी लिख दो अगस्त एक, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है, कितना अमाउंट आएगा? पाँच हज़ार। तो ये देखिए यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर आपका पाँच हज़ार आ गया। उसके बाद से सैलरी अकाउंट की बात कर लेते हैं, तो इसको क्लोज कर दिया जाए। देखिए यहाँ पे कितना है? दस हज़ार, तो यही दस हज़ार दोनों साइड में आ जाएगा, दस हज़ार है ना, जी हाँ। और फिर इसी को हम लोग इधर भी लिखेंगे दस हज़ार करके, यस ये रहा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे डेट डालिए 2019 और फिर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, जुलाई thirty first, J U L I और एल वाई, ठीक है। और फिर यहाँ पे डालेंगे थर्टी फर्स्ट, क्या लिखेंगे? बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा बच्चों? दस हज़ार, ठीक है। तो इसको हमने इस साइड लिख दिया, फिर हम इसी अमाउंट को इस साइड भी लिखेंगे अगस्त में करके, मतलब क्रॉस करते हैं ना, आप जानते ही हैं, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, ठीक है। यहाँ पर लिख दीजिएगा कितना? दस हज़ार, ठीक है। अच्छे से लाइन वगैरह सब खींच करके लिखना, यस। तो हमने ये वाला अकाउंट भी क्लोज कर लिया, राइट। अब बारी किसकी है? बैंक अकाउंट की बारी है, राइट। तो चलो ये देखो बच्चों, यहाँ पे ना हमने एक गलती कर दी है, मैं आपको बताती हूँ। ये देखो, ये जो रश्मि का अकाउंट है ना, ये एक्चुअल में किधर आना चाहिए था? ये सेल्स अकाउंट में आना चाहिए था। मैंने ना गलती से ये सेल्स रिटर्न में लिख दिया है, क्योंकि दोनों सेल्स सेल्स था ना इसके लिए। तो चलो फिर हमें ना ये रफ करना पड़ेगा। तो पहले चलो पहले इसी को कंप्लीट करते, फिर बाद में ये दोनों मैं आपको क्लोज करके बताती हूँ, ठीक है। सुनो मैंने क्या गड़बड़ की है, ये जो रश्मि है ना, रश्मि, इसको हमें कहाँ पर लिखना था? सेल्स अकाउंट में लिखना था। देखो जैसे ये वाला जो सात तारीख का सेल्स है ना, देखो सात तारीख का टू सेल्स अकाउंट तीस हजार, ये हमें कहाँ पर लिख, मतलब कहाँ पर लिखना चाहिए था? सेल्स अकाउंट में, लेकिन हमने कहाँ पे लिख दिया? सेल्स रिटर्न में, ठीक है। तो इससे हमें यहाँ से मिटाना है और यहाँ पे ला करके लिखना है, ठीक है। तो चलो फिर मिटाई देते हैं, रुको ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे, बताती हूँ। एक काम करते हैं, यहीं पे थोड़ा सा ना जगह बना करके लिखते हैं सात तारीख का, ठीक। सात तारीख वैसे तो ऊपर आना चाहिए था, पर ठीक है, रुको यहाँ पे लिखते हैं सात तारीख, ठीक है। और फिर इधर ट्वेंटी नाइन का लिख देंगे और इसको थोड़ा ऊपर लिखते हैं बाय रश्मि's अकाउंट, बताती हूँ, रुको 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 एक मिनट, ठीक है। थोड़ा आप लोग प्लीज़ सही कर लीजिएगा, बाय रश्मि's अकाउंट, ठीक है। सात तारीख का कितना है अमाउंट, देखो तीस हज़ार है ना। तो हम यहाँ पर ये बीस हज़ार मिटाओ और तीस हज़ार लिखो, ठीक। ये तीस हज़ार यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। उसके बाद से फिर ट्वेंटी नाइन को देखो, ट्वेंटी नाइन को भी यहाँ पे टू सेल्स अकाउंट लिखा हुआ है ना, तो रश्मि के अकाउंट में आपको जाना है। देखो ये डेबिट में है तो क्रेडिट में जाइएगा, यहाँ पे लिखिएगा बाय रश्मि's अकाउंट, ठीक। अमाउंट कितना आएगा, तो देखो वहाँ पे सेल्स के सामने कितना अमाउंट है, ट्वेंटी नाइन वाला बीस हज़ार, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बीस हज़ार, ठीक है। चलो हाँ ये मैंने लिख दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे डिफरेंस क्या आएगा, तो तीन लाख एटी एट थाउजेंड आया था ना, इसमें अगर मैं तीस हज़ार को जोड़ दूँ three lakh eighty eight thousand में, एक मिनट रुकिए, अगर मैं three lakh eighty eight thousand में तीस हज़ार को जोड़ दूँ तो कितना आएगा, चार लाख अट्ठारह हज़ार, यानी कि यहाँ पर देखो ये अमाउंट में चेंजेस आएंगे, फोर लाख एटीन थाउजेंड हो जाएगा, ठीक, यस, इधर भी हम वही लिखेंगे। ठीक, फोर लाख एटीन थाउजेंड, यहाँ पर भी वही चेंज आएगा, फोर लाख एटीन थाउजेंड। और बैलेंसिंग फिगर भी हमारा कितना आएगा, फोर लाख एटीन थाउजेंड। ठीक, समझ गए ना। और इसको यहाँ से मिटाइए, ये जो हमने गलत लिख दिया था, चलिए इसको यहाँ से ख़त्म करते हैं, इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसको पूरा ही रफ कर देती हूँ। ठीक है, और इधर का अमाउंट एक मिनट इसे मिटाना पड़ेगा, कितना आया, चालीस हज़ार चार सौ ना, तो यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर भी इतना ही आएगा। रुको, पहले बाय बैलेंस कैरी डाउन चालीस हज़ार चार सौ, ठीक, ये बैलेंसिंग फिगर है। और फिर यहाँ पे जो टोटल अमाउंट आया था वो तो लिखना ही पड़ेगा। ठीक, और यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा, चालीस हज़ार चार सौ ही आएगा। ठीक, समझ गए? यस, तो आप लोग इसको प्लीज़ थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ से मैंने देख लिया। चलो आगे चलते हैं, बैंक अकाउंट को क्लोज करते हैं तो कौन सा वाला साइड ज़्यादा होगा, तो ये एक लाख अस्सी, वो सत्रह और छत्तीस, मतलब यही वाला ज़्यादा होगा, तो यही अमाउंट हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड लिखना पड़ेगा, है ना। तो चलो इसका टोटल करते हैं, एक लाख अस्सी हज़ार और ये thirty nine thousand, zero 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 नौ आठ और तीन, आठ नौ दस ग्यारह, है ना, आठ नौ दस ग्यारह, फिर ये एक आ गया, यानी कि दो लाख उन्नीस हज़ार, तो दो लाख उन्नीस हज़ार दोनों साइड में आएगा, इस साइड भी और इस साइड भी। ठीक, अब क्या बैलेंसिंग फिगर यहाँ पर कितना आएगा, तो पहले इसका टोटल करना पड़ेगा, तो छत्तीस हज़ार और वो सत्रह हज़ार, रुको मैं जोड़ करके आप लोग को बताती हूँ, सत्रह हज़ार और छत्तीस हज़ार, फिफ्टी थ्री थाउजेंड। ठीक है, तो टू लाख नाइन्टी थाउजेंड में से हमें फिफ्टी थ्री थाउजेंड को माइनस करना पड़ेगा, माइनस कर देते हैं, दो लाख उन्नीस हज़ार में से माइनस करो फिफ्टी थ्री थाउजेंड को, तो कितना आएगा, one lakh sixty six thousand. ठीक है, तो यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आया students, one lakh sixty six thousand. ठीक, क्या लिखेंगे हम, थर्टी फर्स्ट इधर डेट डालेंगे, लिखेंगे बाय बैलेंस कैरिड डाउन।
ठीक है, फिर उसके बाद इस साइड में आ जाइए और अगस्त एक तारीख डाल करके लिखिएगा, अगस्त एक, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना? One lakh sixty six thousand, ठीक, समझ गए ना। तो यहाँ पर हमने ये बैंक अकाउंट को भी कर दिया है क्लोज। अब लास्ट में आता है इंटरेस्ट अकाउंट, तो चलो फिर इसको भी क्लोज कर देते हैं। तो इसका अमाउंट कितना है, छः हज़ार, तो छः हज़ार दोनों साइड में हम लिख देंगे, इस साइड भी लिखेंगे और इस साइड भी लिखेंगे, ठीक। यहाँ पर क्या आएगा, दो हज़ार उन्नीस जुलाई thirty first, to balance carried down, amount कितना आएगा, छः हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर दूसरे साइड में जाइएगा, क्रेडिट साइड में, यहाँ पे डालेंगे अगस्त एक तारीख, है ना, क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। अमाउंट लिख देते हैं कितना, छः हज़ार, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया बच्चों छः हज़ार, ठीक है। फाइनली हमने सारे अकाउंट्स को क्लोज कर लिया है, आप लोग देख सकते हो। इसका बैलेंसिंग फिगर कितना है, सुनो एक बार बोल रही हूँ, अगर आप लोगों ने अपनी नोटबुक में लिखा है तो मिला लीजिएगा, ठीक है। सुनिए, यहाँ पे इसका बैलेंसिंग फिगर आया है ninety five thousand eight hundred, इसका कितना आया है पाँच लाख बीस हज़ार, फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। और इसका आया है सत्तर हज़ार, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर इसका बैलेंसिंग फिगर आया है सेवेंटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, इसका देखो कितना two lakh fifty five thousand, यहाँ पर आया है चार लाख अट्ठारह हज़ार, यहाँ पे सेवेंटी एट थाउजेंड, यहाँ पे चालीस हज़ार चार सौ, और इस साइड देख लीजिएगा, हाँ इसमें कितना आया, ये देखो आठ सौ आया, ठीक है, आठ सौ नहीं आया, रुको रुको, हाँ यहाँ पे देखो ये आठ सौ आया है, ठीक है, चाहिए तो इसको ऐसे कर दो, ठीक। और यहाँ पे कितना आया है एक हज़ार। फिर इसमें आप लोग देख सकते हो चार लाख चालीस हज़ार, यहाँ पे कितना आया है पाँच हज़ार, यहाँ पर भी एक हज़ार है, यहाँ पे one lakh sixty six thousand, और लास्ट में आप लोग देख सकते हो आ चुका है कितना छः हज़ार, ठीक है। तो मिला लीजिएगा अच्छे से। तो यहाँ पर फाइनली जो आपका लेजर अकाउंट है ये होता है कंप्लीट, लेकिन यहाँ पर आपका क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमें बोला गया था कि trial balance भी बनाइए, ठीक है। तो अब trial balance कैसे बनेगा, तो ध्यान से सुनिएगा। ये जो सारे आपको बैलेंस ब्रॉट डाउन करके लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं ना लास्ट में अगस्त में एक तारीख को, ठीक है, इन्हीं अमाउंट्स को हमें क्या करना है, trial balance में जाकर के लिखना है, ठीक है। देखो trial balance में दो साइड होते हैं, एक तो होता है डेबिट बैलेंस, दूसरा होता है क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो ये जो है ना, जैसे बैलेंस ब्रॉट डाउन अगर वो डेबिट साइड में है तो हम लोग क्या करेंगे, डेबिट बैलेंस में जाकर के लिखेंगे। जैसे कि आपको समझाती हूँ, जैसे यहाँ पे ये कैश अकाउंट है, ठीक है। तो कैश अकाउंट मतलब कैश अकाउंट के किस साइड आया है बैलेंस ब्रॉट डाउन, देखो लास्ट में तो डेबिट साइड में आया है ना, तो हम क्या करेंगे, जो trial balance रहेगा उसके डेबिट बैलेंस में जाएँगे और वहाँ पर हम लिखेंगे कैश, ठीक है, और कैश के सामने ये वाला अमाउंट लिखेंगे कितना, 95,800, ठीक है। वैसे ही हमें इसका भी करना है, देखो कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखा हुआ है बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो आपको क्या करना है, trial balance के क्रेडिट बैलेंस में जाना है और वहाँ पर लिखोगे कैपिटल, ठीक है, और कैपिटल के सामने कौन सा अमाउंट आएगा, ये वाला फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें करना है, मैं आपको करके बताऊँगी, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना होगा, ये लिखना होगा, ये आपके सामने रहेगा, तभी जाके आप लोग trial balance भी बना पाएँगे, ओके। तो ज़रूर आप लोग इसको लिख लो और याद रखो ये जो ब्रॉड डाउन दिखाई दे रहा है ना, यही वाला अमाउंट हम लिखते हैं, जिस साइड ये रहता है उसी साइड में हम trial balance के लिखते हैं, ठीक है। ये क्रेडिट में है तो क्रेडिट बैलेंस होगा, और देखो यहाँ पे ये डेबिट, डेबिट में है ना तो डेबिट बैलेंस में जाएगा, ठीक है। तो मैं हट जाती हूँ, आप लोग लिख लो, फिर उसके बाद से हम लोग, अ, trial balance बनाते हैं। चलिए बच्चों अभी हम लोग trial balance भी बना लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर आप ऊपर क्या लिखोगे, trial balance as on thirty first July two thousand nineteen, क्योंकि क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ था कि prepare trial balance as on thirty first July two thousand nineteen, तो वही डेट हम लोग यहाँ पर डालेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको इस तरीके से टेबल बनाना है और इसके अंदर होंगे चार कॉलम्स, ठीक है। पहले वाले कॉलम में आप लोग क्या लिखोगे, देखो इस साइड होते हैं ना डेबिट बैलेंसेस और इस साइड होते हैं क्रेडिट बैलेंसेस, ठीक है। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, debit balances, okay, debit balances, और यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका अमाउंट, ओके। फिर इधर हमें लिखना है क्रेडिट बैलेंसेस, ये स्मॉल में ही लिख दो क्रेडिट बैलेंसेस, ठीक है, और अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। इस तरीके से आप सभी लोग फॉर्मेट बना लीजिए, trial balance का यही होता है फॉर्मेट, देखो कितना सिंपल है ना। अब आपको करना क्या है, तो जो हमने लेजर अकाउंट बनाया था ना उसमें आपको देखना है। अगर आपने स्क्रीनशॉट लिया है तो उसमें देखिए, या फिर अगर आपने नोटबुक में लिखा है तो आप देखो, लेकिन लेजर अकाउंट्स आपको देखते जाने हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा सबसे पहला लेजर अकाउंट कौन सा था बच्चों, कैश अकाउंट था, राइट। तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में आप पहले ये देखिए कि लास्ट में जो बैलेंस ब्रॉट डाउन हम लोग लिखते हैं ना, वो हमने डेबिट में लिखा है या फिर क्रेडिट में लिखा है, देखो ध्यान से आपको पता चलेगा। तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में हमने अगस्त एक तारीख डाल करके क्या लिखा है, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। तो ये क्या होगा, अगर हमने उसको डेबिट साइड में लिखा है यानी वो हो जाएगा आपका डेबिट बैलेंस, ठीक है। तो डेबिट बैलेंसेस में आइएगा और क्या लिखेंगे हम लोग, ये कैश अकाउंट है ना, तो हमें यहाँ पे लिखना होगा कैश, ठीक है। क्या लिखेंगे बच्चों, कैश लिखेंगे। और अमाउंट कितना आएगा, तो बैलेंस ब्रॉट डाउन में अमाउंट कितना लिखा है हमने, देखो 95,800, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है 95,800, ठीक, यस, इस तरीके से बात समझ में आई? हाँ, ऐसे ही करना है। तो यहाँ पे कैश तो हमने लिख लिया। फिर उसके बाद दूसरा अकाउंट कौन सा था? कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो अब आप ये देखो कि लास्ट में हमने कैपिटल अकाउंट में ब्रॉड डाउन कहाँ पे लिखा है, बैलेंस ब्रॉड डाउन डेबिट में लिखा है या फिर क्रेडिट में लिखा है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि बैलेंस ब्रॉड डाउन हमने लिखा है क्रेडिट साइड में, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ इसका कि ये होगा हमारा क्रेडिट बैलेंस, ठीक है, और क्रेडिट बैलेंस है तो वो इधर आएगा, है ना। तो क्या लिखेंगे हम, देखिएगा यहाँ पे हम लिखेंगे कैपिटल, और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो देख लीजिए अमाउंट कितना लिखा है हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन में, पाँच लाख बीस हजार, फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो हम इधर लिख देंगे five lakh twenty thousand. Okay, clear है। चलो आगे चलते हैं, अगला अकाउंट देख लीजिए किसका है बच्चों, तो राकेश का अकाउंट, ठीक है। इसमें हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन किधर लिखा है, तो देखो यहाँ पर बैलेंस ब्रॉट डाउन हमने लिखा है क्रेडिट साइड में। देखते जाइएगा, अगर स्क्रीनशॉट लिया होगा ना तो उसमें आपको अच्छे से दिखता रहेगा, ठीक है। तो देखो वहां पे क्रेडिट साइड में हमने लिखा है ना एक तारीख डाल करके अगस्त एक, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, ठीक है। तो आ, मतलब ये क्रेडिट में है, यानी कि ये हो जाएगा क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, रश्मि, रश्मि है ना, रश्मि है कि राकेश, राकेश, ठीक है। यहाँ पे हम लिखेंगे राकेश, और इनका अमाउंट कितना आएगा, तो देखो बैलेंस ब्रॉट डाउन में अमाउंट कितना लिखा है, सेवेंटी थाउजेंड, तो यहाँ पर हमें लिखना होगा सेवेंटी थाउजेंड, ओके। चलो आगे चलते हैं, अगला अकाउंट किसका है, रश्मि का अकाउंट है। तो इसमें हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन किस साइड लिखा है, डेबिट के क्रेडिट, तो डेबिट में लिखा है। आप लोग देखो डेबिट में ही लिखा है ना, डेबिट साइड में एकदम नीचे अगस्त एक तारीख डाल करके, ठीक है। तो ये हो जाएगा डेबिट बैलेंस, तो डेबिट में आ जाइए और यहाँ पे लिखेंगे हम लोग रश्मि, ठीक। और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो बैलेंस ब्रॉट डाउन में अमाउंट कितना लिखा है, सेवेंटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्टूडेंट्स seventy nine thousand six hundred, ठीक है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे अगला अकाउंट कौन सा है, परचेस अकाउंट, ठीक है। तो परचेस अकाउंट में देखिएगा हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन किधर लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, तो ये हमने लिखा है डेबिट में, यानी कि परचेस क्या हो जाएगा हमारे डेबिट बैलेंस होगा, ठीक है। कितना, तो देखो वहां पे अमाउंट भी लिखा हुआ है two lakh fifty five thousand, okay. तो यहाँ पर हम लिखेंगे परचेस, ठीक, और इसका अमाउंट आ जाएगा two lakh fifty five thousand, ठीक। नेक्स्ट अकाउंट देख लीजिएगा स्टूडेंट्स क्या है, सेल्स अकाउंट, ठीक है। तो सेल्स अकाउंट में देखो बैलेंस ब्रॉट डाउन हमने किधर लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, तो देखो ध्यान से क्रेडिट में लिखा है, यानी कि ये हो जाएगा क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो क्रेडिट साइड में आ जाइएगा और यहाँ पे लिखिएगा सेल्स, और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो देखो वहां पे अमाउंट बताया गया है कितना, सेल्स अकाउंट में देख लो बैलेंस ब्रॉट डाउन के सामने अमाउंट कितना लिखा है, फोर लाख एटीन थाउजेंड। तो हम यहाँ पे लिखेंगे students four lakh eighteen thousand, okay, clear है।
चलो आगे चलते हैं, अगला यहाँ पर अकाउंट कौन सा है? परचेज रिटर्न का, है ना? तो इसमें हमने देखो जो हमारा बैलेंस है वो हमने डेबिट में लिखा है कि क्रेडिट में लिखा है, बैलेंस ब्रॉट डाउन किधर लिखा हुआ है, तो वो लिखा हुआ है क्रेडिट साइड में। एक मिनट रुको, कहाँ गया? हम्म, वो कहाँ पे लिखा हुआ है? क्रेडिट साइड में लिखा हुआ है, है ना? तो क्रेडिट बैलेंस है ये भी, तो हम इधर लिखेंगे परचेज रिटर्न, है ना? जी हाँ, तो यहाँ पे हम लिखेंगे परचेज रिटर्न और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो देखो उसके सामने अमाउंट भी लिखा होगा, बैलेंस ब्रॉट डाउन के सामने कितना अमाउंट लिखा है, सेवेंटी एट थाउजेंड। तो हम यहाँ पे लिख देंगे स्टूडेंट्स सेवेंटी एट थाउजेंड, ठीक है। फिर उसके नीचे देखिएगा सेल्स रिटर्न है, तो सेल्स रिटर्न देखो हमने बैलेंस ब्रॉट डाउन किधर लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, तो वो हमने लिखा है बच्चों डेबिट में, है ना। यानी कि सेल्स रिटर्न हमारा डेबिट बैलेंस हो जाएगा कितना, चालीस हजार चार सौ। तो हम यहाँ पे लिख देंगे सेल्स रिटर्न forty thousand four hundred, ठीक। फिर उसके बाद नेक्स्ट अकाउंट देख लीजिएगा बच्चों क्या है, डिस्काउंट रिसीव्ड। तो इसमें देखो डेबिट बैलेंस है या फिर क्रेडिट बैलेंस है, तो ये हमने किधर लिखा है, बैलेंस ब्रॉट डाउन हमने किधर लिखा है, क्रेडिट साइड में लिखा है ना। तो आपको क्रेडिट मतलब ये क्या हो जाएगा हमारा क्रेडिट बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। तो क्रेडिट में हम क्या लिखेंगे, डिस्काउंट रिसीव्ड, यहाँ पे हम लिखेंगे डिस्काउंट रिसीव्ड। और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो देखो उसमें अमाउंट कितना लिखा हुआ है बैलेंस ब्रॉट डाउन के सामने अमाउंट हमने लिखा है 800, इसके लिए यहाँ पर आ जाएगा बच्चों 800, ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा अगला अकाउंट कौन सा है, डिस्काउंट अलाउड का, है ना। तो उसमें देखो जो बैलेंस ब्रॉट डाउन है वो हमने डेबिट में लिखा है या फिर क्रेडिट में लिखा है, तो वो हमने डेबिट में लिखा है, तो आपको डेबिट साइड में आना है और फिर यहाँ पे लिखना है डिस्काउंट अलाउड। अमाउंट कितना आएगा, तो उसके सामने जो अमाउंट लिखा हुआ है लिख दीजिए कितना है, 1000, तो हम यहाँ पे लिख देंगे स्टूडेंट्स 1000, ठीक। चलो आगे चलते हैं, डिस्काउंट अलाउड हो गया, डिस्काउंट रिसीव हो गया। अगला अकाउंट कौन सा है, मशीनरी अकाउंट, है ना। तो इसका जो अमाउंट है बैलेंस ब्रॉट डाउन वो हमने कौन सा साइड लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, डेबिट में, यानी कि ये हो जाएगा डेबिट बैलेंस, ठीक है। कितना है, चार लाख चालीस हजार। तो यहाँ पे हम लिखते हैं मशीनरी और यहाँ पे आएगा चार लाख चालीस हजार, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला अकाउंट कौन सा है, स्टेशनरी अकाउंट। तो इसमें देखिएगा जो बैलेंस ब्रॉट डाउन है वो हमने किधर लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, तो वो हमने लिखा है डेबिट साइड में। दिख रहा है ना आपको, दो साइड होते हैं, ठीक है, एक तो होता है डेबिट, दूसरा होता है क्रेडिट। तो आपको ये देखना है कि जो बैलेंस ब्रॉट डाउन है, जो हम लोग लास्ट में एकदम लिखते हैं, अगले महीने में जो ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, बैलेंस ब्रॉड डाउन करके वो किधर लिखा हुआ है? तो देखिएगा इसमें बैलेंस ब्रॉड डाउन किधर लिखा है, तो ये लिखा है डेबिट में, यानी कि ये हो जाएगा डेबिट बैलेंस, ठीक है। कितना दिया है स्टेशनरी, देखो टू बैलेंस ब्रॉड डाउन के सामने कितना अमाउंट लिखा हुआ है, पाँच हज़ार, यानी कि यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेशनरी और फिर इसका जो अमाउंट है ना वो आ जाएगा कितना, पाँच हज़ार, ठीक है, यस लिख दिया। अगला अकाउंट यहाँ पे क्या है, सैलरी अकाउंट। तो देखिएगा इसमें हमने बैलेंस ब्रॉड डाउन किधर लिखा है, डेबिट में कि क्रेडिट में, डेबिट में लिखा है ना। देखो कितना, एक हज़ार, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सैलरी और फिर एक हज़ार, ठीक। उसके बाद से यहाँ पे एक और अकाउंट है बैंक अकाउंट। तो देखिएगा इसका जो बैलेंस है, मतलब बैलेंस ब्रॉड डाउन, वो हमने किस साइड लिखा है, तो ये भी हमने डेबिट में ही लिखा है, यानी ये भी डेबिट बैलेंस हो जाएगा। कितना है, one lakh sixty six thousand. तो हम यहाँ पे लिखते हैं बैंक और यहाँ पे लिखेंगे one lakh sixty six thousand, ठीक है, यस। फिर यहाँ पे लास्ट में देख लीजिएगा स्टूडेंट्स क्या है, इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट ये मतलब बैलेंस ब्रॉड डाउन वो हमने डेबिट में लिखा है या फिर क्रेडिट में लिखा है, तो वो हमने लिखा है क्रेडिट में, यानी ये क्या हो जाएगा आपका क्रेडिट बैलेंस। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बच्चों इंटरेस्ट, ठीक है, और इसका अमाउंट देख लीजिए कितना है, छः हज़ार, तो यहाँ पर हम लिख देंगे छः हज़ार, ठीक है। बातें समझ में आई मेरी, मैंने क्या क्या किया, क्या किया, ज़्यादा कुछ नहीं। जो लेजर अकाउंट में, जैसे कि एक बार फिर से बताती हूँ, सुन लीजिए, है ना, कुछ भी डाउट नहीं रहना चाहिए, आराम से सुन लीजिए। ऐसे करके बना रहता है, ये होता है डेबिट और ये होता है क्रेडिट, ठीक है। तो सुनो ध्यान से, जैसे यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे हमने लिखा है कि बाय बैलेंस कैरिड डाउन करके, ये होता है बाय बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, ये जो बैलेंस होता है इसको अगले महीने में ट्रांसफर करते हैं ना, और क्या लिखते हैं, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन करके, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, बराबर, ऐसे ही तो लिखते हैं ना। तो ये जो बैलेंस ब्रॉड डाउन है ना, ये आपको देखना है, ये नहीं देखना है, ये देखना है, ठीक है। ये अगर डेबिट में है तो वो आपका डेबिट बैलेंस होगा, और अगर यही, अगर ऐसे रहता, सुनो यहाँ पे रहता ऐसे कि टू बैलेंस कैरिड डाउन, यहाँ पे कैरिड डाउन रहता और फिर इसी को हम ट्रांसफर करते ब्रॉड डाउन करके बैलेंस ब्रॉड डाउन, ठीक है। तो यहाँ पे ये कौन सा बैलेंस हो जाता, तो देखो बैलेंस ब्रॉड डाउन कहाँ पर है, क्रेडिट में है ना, तो ये किधर जाता, ये जाता क्रेडिट में, ठीक है। तो आपको ऐसे करके देखना है, बराबर। चलो इतना काम तो हमने कर लिया, अब हमें क्या करना है, इसका टोटल करना है। और ध्यान में रखिएगा, मैंने आपको बताया भी था कि जो trial balance होता है ना, इसका डेबिट बैलेंस और जो क्रेडिट बैलेंस है वो क्या होना चाहिए, दोनों के दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। मतलब दोनों का टोटल जैसे इधर जितना है उतना ही इधर भी आना चाहिए, ठीक है। तो चलो अब इसका टोटल कर लेते हैं, अब क्या करना ही है, है ना, यस। तो कैलसी से करूँ या फिर ऐसे हाथ से करूँ, वैसे एग्जाम में आपको कैलसी मिलने नहीं वाला, आपको खुद से ही करना पड़ेगा, ठीक है। चलो फिर भी आ, मैं हाथ से आपको करके बताती हूँ, ठीक है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है और बहुत ज़्यादा टाइम भी हो गया है। आप सोच रहे होंगे कि ये क्वेश्चन कब ख़त्म होगा, रुको अब ख़त्म हो गया फाइनली, अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस मैं इसका टोटल कर दूँ, उसके बाद से आप लोग की छुट्टी।
ठीक, यहाँ पे आएगा इसका टोटल। वैसे टोटल इक्वल ही आना चाहिए, है ना, होप सो कि इक्वल ही आए, नहीं तो पूरा हमारा मेहनत बेकार हो जाएगा। Two lakh fifty five thousand plus four zero four double zero, फिर ये वन थाउजेंड, ठीक है, फिर चार लाख चालीस हज़ार, एक मिनट, चार लाख चालीस हज़ार बराबर, फिर ये पाँच हज़ार, एक हज़ार और लास्ट में आता है one six six triple zero, यानी कि इतना आया। देखो इसको अलग से पहले लिखते हैं क्योंकि दोनों मैच होना चाहिए, याद रखना। अगर मैच नहीं हुआ मतलब हमने अमाउंट लिखने में कहीं ना कहीं गड़बड़ी की है, ठीक है, इसीलिए मैं पहले इधर अमाउंट लिख लेती हूँ one zero eight three eight double zero, ठीक है। चलो अब इधर का भी टोटल करते हैं, देखते हैं कि इतना आता है क्या। चलो देखते हैं एक बार। तो पाँच लाख बीस हज़ार, सत्तर हज़ार, अरे ये देखो क्या हो गया, चार लाख अट्ठारह हज़ार, सेवेंटी एट थाउजेंड, आठ सौ छः हज़ार। देखो इसका टोटल कितना आया आपको बताती हूँ, एक ज़ीरो नौ दो आठ डबल ज़ीरो, ठीक है। देखो यहाँ पे अमाउंट मैच नहीं हुआ, फिर क्या करना पड़ेगा, हमने अमाउंट लिखने में कहीं ना कहीं पे गलती की है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वैसे हर बार नहीं होता है ये, शायद से एक बार हमने कहीं पे तो अमाउंट में गड़बड़ी की होगी। देखो यहाँ पे कितने का डिफरेंस आ रहा है अभी पता लग जाएगा। तो यहाँ पे ना शायद से ये देखो इधर 92 इधर 83, यानी कि 9000 का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। चलो देखते हैं एक बार हमने क्या गड़बड़ की है। तो सुनो मैं आपको देख करके बता ही देती हूँ। जैसे हमने ये सारे अमाउंट्स लिखे थे ये तो सही था, ठीक है। डेबिट बैलेंसेस एक बार चेक करते जाइए। Sales return discount allowed one thousand, ठीक है। फिर मशीनरी चार लाख चालीस हज़ार, फिर ये स्टेशनरी पाँच हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद सैलरी कितना है एक हज़ार, तो सैलरी देख लेते हैं एक बार। ये देखो बच्चों सैलरी, हाँ सैलरी अकाउंट देखिएगा, वहाँ पे देखो कितना अमाउंट दिया गया है, दस हज़ार है, मैंने एक हज़ार लिखा है। देखो यहाँ पे ये होगा दस हज़ार, ठीक है। देखो अगर आप ऐसे अमाउंट लिखने में गड़बड़ करोगे ना तो फिर आपका जो आंसर है वो सही से नहीं आ पाएगा, इसीलिए अमाउंट ध्यान से करके लिखने का, ठीक है। चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ दस हज़ार और तब जाके ये जो है ना ये हमारा मैच हो जाएगा। देखो ये जो आया है इसमें मुझे कितना जोड़ना पड़ेगा, आप फिर से ये पूरा जोड़ करके देख लीजिएगा, इतना ही आएगा one zero nine two eight double zero, ठीक है।
देखो इसमें हमें कितना और जोड़ना पड़ेगा, तो इधर से हमने एक हज़ार तो जोड़ दिया था, यानी कि नौ हज़ार इसमें अगर आप और प्लस करोगे ना तो आपका ये जो अमाउंट है वो आ जाएगा। देखो नौ हज़ार अगर मैं इसमें जोड़ दूँ, क्योंकि एक हज़ार तो हम पहले से जोड़ चुके हैं ना, इसके लिए देखो यहाँ पे जीरो जीरो, इधर आ गया आठ, फिर नौ तीन कितना होता है बारह, फिर ये देखो आया कि नहीं, बोलो मैच हुआ ना दोनों, इस साइड भी इतना ही आया था, इस साइड भी इतना ही आया, ठीक है। चलो अभी ये जो अमाउंट आया इसे हम इधर लिख देंगे, तो one zero nine two eight double zero, ठीक है, one zero nine two eight double zero, यानी इसको आप पढ़ोगे कैसे, तो देखो दस lakh ninety two thousand eight hundred, ten lakh ninety two thousand eight hundred, ठीक है। इधर भी हम लिख देते हैं students ten lakh ninety two thousand eight hundred, तो ये है आपका फाइनल अमाउंट, है ना। तो फाइनली क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, देखो हमने कौन सा क्वेश्चन सॉल्व किया, क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, ये यहाँ पे कंप्लीट होता है। और इसी के साथ ही जो आपका लेजर अकाउंट था, मतलब लेजर वाला चैप्टर था, ये भी कंप्लीट हुआ, ठीक है बच्चों। तो अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा, बार बार कहती हूँ कि आप लोग ना लाइन से सारे वीडियोस को देखा करो, अगर आप स्टार्टिंग से लेके पूरा लास्ट तक देखेंगे ना तो किसी भी चैप्टर में आपको कुछ भी डाउट नहीं आएगा, ठीक है। तो इलेवेंथ का जो आपका अकाउंट्स का सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा, चिंता नहीं कीजिएगा। और आप लोग को बता दूं कि जो क्लास ट्वेल्थ है ना, क्लास ट्वेल्थ के सारे चैप्टर्स अकाउंट्स के हो या फिर मैथमेटिक्स के हो, सबके सब हमने कंप्लीट करवाए हुए हैं। तो आप लोग क्लास ट्वेल्थ का भी टेंशन छोड़ दीजिए, आराम से अकाउंट पढ़िएगा। इसी तरीके से मैंने क्लास ट्वेल्थ के भी अकाउंट्स को सिखाया है, तो आप लोग ट्वेल्थ में भी पढ़िएगा और अभी भी अच्छे से पढ़िए, है ना। जब आपका बेस मजबूत रहेगा तब जाके ट्वेल्थ में भी आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। इसीलिए अभी से मन लगा करके पढ़ना चालू कर दो, ठीक है। मन लगा करके पढ़ना मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस आ, मतलब जितना है उतना पढ़ो अच्छे से, कुछ भी आ, ऐसे हल्के में मत लीजिए, सब पढ़िए अच्छे से, ठीक है। और यही बोलना चाहूँगी, अगर आप सभी लोगों ने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वो भी आप लोग कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको जो भी सॉल्यूशंस करवाती हूँ ना बच्चों, उसकी पीडीएफ फाइल जो है वो हमारे Telegram चैनल में होती है। तो वहाँ से जाएंगे और वहाँ पे सर्च करेंगे ना तो आपको वो पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, जिससे आपको पढ़ने में, मतलब अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो आप वो पीडीएफ में जा कर के देख सकते हैं। तो ये एक फ़ायदा होता है। तो आप लोग Telegram चैनल से ज़रूर जुड़ जाइए और Instagram पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले लेसन के साथ। ओके, चलो गुड बाय एवरीवन।